जय हिंद मेरे दोस्त, मेरा नाम है सी ए जय गुलिया। आज की second class of income tax में आप सभी लोगों का स्वागत है। पहली क्लास आपकी बहुत शानदार हुई थी, बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम उसमें कुछ पढ़ रहे थे कि बेसिक्स ऑफ INCOME TAX हैं क्या। आज की क्लास में भी हम बेसिक्स को ही आगे बढ़ाने वाले हैं कि आगे और क्या बेसिक्स हमारे कुछ रह गए थे। आज सबसे पहले हम उसको रिवाइज करने वाले हैं जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। पाँच से दस मिनट लेंगे, एक समअप कर देंगे कि लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था। Basic concepts of income tax हमने यहाँ से शुरुआत की थी आपकी। What is tax. Tax का मतलब मैंने बताया था कि compulsory extortion of money by the government. कोई भी इंसान आपसे पैसा नहीं ले सकता एक्सेप्ट गवर्नमेंट। गवर्नमेंट के पास राइट है। राइट कहाँ पे है? Power to levy taxes. Government को ये राइट दिया गया था किसने? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने। उसके जो भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एंट्री थी वहाँ पे बताया गया था कि इस एंट्री में ये चीज़ लिखी हुई है, कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट में किस हिसाब से यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कैसे इंडियन गवर्नमेंट हम लोगों से टैक्स चार्ज कर सकती है वाया, और वाई टैक्स क्यों लगाया जाता है कि ये भी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि टैक्स क्यों लगाया जाता है। भाई जैसे हम अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं, कोई भी एक इंसान है वो अपने परिवार का पालन पोषण करता है, उसके लिए उसको कहीं से इनकम चाहिए होती है। अब तो सरकार को भी कहीं ना कहीं से इस देश को चलाने के लिए इनकम चाहिए। अब सरकार तो कुछ काम कर नहीं सकती है, तो वो कहाँ से लेगी? तो वो पब्लिक से टैक्स लेती है और वहाँ से फिर इस देश को चलाती है। हमारे मेनली बेसिक दो टैक्स थे, एक डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स का मतलब मैंने लास्ट क्लास में समझाया था आपको, जो डायरेक्ट लगता है आप पे, कोई बीच में थर्ड पार्टी इन्वॉल्व नहीं होती, डायरेक्ट आपको बेयर करना पड़ता है, उसको डायरेक्ट टैक्स बोलते हैं। डायरेक्टली ऑन the income और wealth of a person. Yearly basis पे लगता है, ये भी मैंने आपको बताया था। जो साल में रिटर्न भरी जाती है INCOME TAX की, वो डायरेक्ट टैक्स होता है। इनडायरेक्ट टैक्स जो इनडायरेक्टली घूम के लगता है, that means जो पास ऑन किया जाता है, जीएसटी हो गया, कस्टम हो गया, तो ये जो टैक्स है वो डायरेक्टली नहीं लगता, वो फाइनल कंज्यूमर पे लगता है। मैन्युफैक्चरर, रिटेलर, होलसेलर, ये सब जो बीच में आते हैं इन पे ये टैक्स नहीं लगता। ये लास्ट कंज्यूमर जो कंज्यूम करेगा उस आइटम को, लेट से ये पेन है, अब ये पेन मैन्युफैक्चरर ने बना दिया, होलसेलर ने बेच दिया, रिटेलर ने बेच दिया, लेकिन जिस जो बंदा इसको यूज़ करेगा, आज अगर मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ तो इसका टैक्स मैंने दिया होगा, ना कि होलसेलर ने दिया होगा, ना कि मैन्युफैक्चरर ने, ना कि रिटेलर ने। तो ये इनडायरेक्ट टैक्स होता है जो घूम के लगाया जाता है।
उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, उसके बाद हमने पढ़ा था एस एस सी की डेफिनेशंस। एस एस सी कौन होता है? देखिए किसी न किसी को ना नाम देना होता है, जैसे मेरा नाम जय गुलिया है, आपका अपना एक नाम होगा। तो ऐसे ही INCOME TAX ने कहा जी हम नहीं जानते आपका क्या नाम है, जय गुलिया हो या कोई भी हो, हम नहीं जानते आपको, हम आपको एक नाम देते हैं पुकारने के लिए, एस एस सी, हम आपको एस एस सी बुलाएंगे। तो INCOME TAX में कभी भी कोई भी कुछ बात होती तो कहा जाता है कि एस एस सी का ये चल रहा है, एस एस सी का ये चल रहा है। वो एक अलग बात हो जाती है स्पेसिफिक करने के लिए उसके बाद कि जी कौन से एस एस सी का चल रहा है, ठीक है। टैक्स पेबल, कोई भी sum tax payable whether or not any proceeding start against him. Proceeding start का मतलब क्या था कि किसी के अगेंस्ट प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई है। असेसमेंट, फिर मैंने आपको बताया था कि असेसमेंट क्या होता है। असेसमेंट का मतलब गणना करना, कैलकुलेट, केस देखना, इसका एसेस हो रहा है, कैलकुलेट हो रहा है, एसेस, गवर्नमेंट आपके केस को एसेस कर रही है, देख रही है, क्या आपने इनकम शो की, क्या आपका TDS कटा था, कैसे आपने लॉस शो किए, ये सारी चीज़ें उसमें देखी जाती हैं। डीम्ड एस एस सी, डीम्ड का मतलब होता है मानो या ना मानो आपको मान लिया गया है एस एस सी। That means हो सकता है कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस हों जहां पे आपकी इनकम टैक्सेबल ना हो, बट सरकार आपको डीम्ड एस एस सी मान लेती है, तो उसको डीम्ड एस एस सी कहा जाता है। लास्ट क्लास में हमने एग्जाम्पल्स के साथ आपको समझाई थी ये सारी चीज़ें। असेसमेंट का मतलब ये होता है किसी के अगेंस्ट, अब मान लीजिए मैंने अपनी रिटर्न फाइल कर दी है और वो स्क्रूटनी में केस आ गया। स्क्रूटनी का मतलब होता है कि सरकार उसकी जांच कर रही है। सरकार कौन? Income tax. Income tax वाले उसकी जांच कर रहे हैं, तो वो उस प्रोसेस को बोलते हैं असेसमेंट। हम आपकी असेसमेंट कर रहे हैं, आपके जो केस चल रहा है उसको बोलते हैं असेसमेंट कर रहे हैं हम आपके डॉक्यूमेंट्स की। आपके डॉक्यूमेंट सारे वेरीफाई होंगे, आपकी इनकम कहाँ से आई है, क्या खर्चे आपने डाले हैं, सारी चीज़ें आपकी असेस होंगी वहाँ पे। आज मोस्ट प्रोबेबली ये चैप्टर ख़त्म कर देंगे। अगर किसी को कुछ भी कोई डाउट आता है तो कांटेक्ट कर सकते हैं विदाउट एनी डाउट। उसके बाद हमने पढ़ा था कि हेड्स, हेड्स क्या होते हैं। अब सर मान लीजिए आपकी इनकम बहुत तरीके से आप पैसा कमाते हो। अब सरकार ने ये कहा सर बहुत तरीके से आप पैसा कमाते हो, लेकिन हमें तो स्पेसिफाई करना पड़ेगा ना कि इस इनकम को मैं कहाँ कैटेगराइज करूँ। अब पचासों तरह की इनकम होती है, लेकिन जि, जितना मैं वाइड रखूँगा या सरकार जितना वाइड रखेगी, INCOME TAX जितना भी आपकी इनकम को वाइड रखेगा, उतना उसके लिए मैनेज करने में दिक्कत होगी। तो उन्होंने कहा एक काम करते हैं, सबसे पहले आपकी इनकम को हम पांच हेड में बांट देते हैं, आपकी इनकम पांच हेड से बाहर कहीं नहीं जानी चाहिए। उन्होंने कहा या तो सैलरी से आपकी इनकम आती होगी, या तो उन्होंने कहा आप सैलरी से इनकम लेते होंगे, कहीं ना कहीं आप जॉब करते होंगे, आप उसको सैलरी हेड में डाल दीजिएगा। उसके बाद एच पी का मतलब होता है हाउस प्रॉपर्टी। उन्होंने कहा उसके बाद अगर या तो फिर आपने कोई आपके दो तीन मकान हो गए, एक मकान में आप खुद रहते होंगे और दूसरे आपने रेंट पे दे दिए होंगे, तो उसके बाद आपकी इनकम कहाँ से होगी, हाउस प्रॉपर्टी से होगी। उसके बाद आया P G B P, profit gains from business and profession. ये शॉर्ट फॉर्म चलती रहती है, अभी आपको हो सकता है थोड़ा सा अटपटा लगे, एच पी क्या लिख दिया, पी जी बी पी क्या लिख दिया, I F O S क्या लिख दिया, लेकिन after two to three class आप सब इनके हैबिचुअल हो जाओगे, ये बोले जाते हैं। पी जी बी पी मतलब बिजनेस की इनकम, अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसकी सारी इनकम आपकी पी जी बी पी में डाली जाएगी। उसके बाद कैपिटल गेन, अगर मान लीजिए आपने कोई असेट सेल कर दी है, कोई लैंड सेल कर दी है, कोई प्रॉपर्टी सेल कर दी, कोई बिल्डिंग सेल कर दी है, या फिर कोई कार, कोई ट्रक, ये चीज़ें अगर आपने सेल कर दी हैं, जबकि आपका business car, truck, property sale करने का नहीं था, आपने सिर्फ ये बेच दिए हैं, तो आप पे कैपिटल गेन की कैलकुलेशन होगी। डिटेल में हर चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। I F O S income from other sources, अगर पहले चार हेड में कोई भी इनकम नहीं आती तो वो फाइनली आपके नीचे वाले हेड में आ जाएगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। ये हमने आपको बताया था टोटल पांच हेड होते हैं, इस पांच से बाहर आपकी इनकम कहीं नहीं जानी चाहिए। बस जी, मोस्ट प्रोबेबली इतना हमने अभी तक डिस्कस किया था। अगर इसमें कोई डाउट आए तो मुझे आप क्वेरी पूछेगा, कोई भी कहीं भी अगर आपको डाउट आता, कैसा भी डाउट आता तो आप मुझसे बेझिझक होकर पूछ सकते हैं। चलिए आज की क्लास फिर फ्रेश शुरू करते हैं। आज की क्लास में हम इस चैप्टर को ख़त्म करने वाले हैं कि बेसिक क्या था, बेसिक ऑफ INCOME TAX क्या थे, छोटी छोटी बातें जो हैं INCOME TAX में किसको क्या बुलाया जाता है, कैसे बुलाया जाता है, कैसे टैक्स कैलकुलेट होता है, आज हम ये देखेंगे। तो सबसे पहले हम कहाँ से शुरुआत करने वाले हैं, हम सबसे पहले शुरुआत करने वाले ईयर्स के साथ में। चलिए उससे पहले मैं आपको पर्सन की डेफिनेशन पढ़ा देता हूँ, ईयर्स को भी हम बाद में लेके आएंगे। अब देखिए INCOME TAX क्या है। INCOME TAX आपको पिछले एक दिन लास्ट क्लास से ही बताया जा रहा है क्या है सर, क्या चल रहा है INCOME TAX में। अब आज की क्लास में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे पर्सन का मतलब क्या होता है। अब मैं तो इंडिविजुअल हूँ, इंडिविजुअल का मतलब अकेला बंदा। अकेला बंदा कोई भी बिजनेस कर रहा है या फिर कोई बिजनेस नहीं कर रहा है, सैलरीड पर्सन है। लेकिन इस अकेले इंसान के अलावा भी बहुत सी एंटिटीज होती हैं, बहुत से बिजनेस रन होते हैं। जैसे जैसे जी किसी ने कंपनी बना ली, वो कंपनी बना के अपना बिजनेस रन कर रहा है। उसके अलावा उसके अलावा किसी ने पार्टनरशिप फर्म बना ली, आपने सुना होगा ये पार्टनरशिप में ये लोग काम कर रहे हैं। उसके अलावा उसके अलावा आपने सुना होगा ये एच यू एफ में काम कर रहे हैं। एच यू एफ ये क्या होता है सर? एच यू एफ का मतलब Hindu undivided family, H U F में काम कर रहे हैं। या फिर उसके अलावा एल एल पी में काम कर रहे हैं, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप में ये लोग काम कर रहे हैं। तो ऐसे करके मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि कोई भी एक्ट हुआ, जो SECTIONS होते हैं उनको SECTIONS में बांटा गया। आज मैं आपको सेक्शन सबसेक्शन सब कुछ बताने वाला हूँ कि एक्चुअल में सेक्शन सबसेक्शन होते क्या है। तो जो सेक्शन वन होता है, अब इतना बड़ा INCOME TAX है, अगर मैं इसको सेक्शन में ना बांटूं, मतलब पार्ट्स में ना बांटूं, तो मुझे पता ही नहीं चलेगा कौन सी चीज़ कहाँ रखी हुई है, तो बड़ी दिक्कत आ जाएगी। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने INCOME TAX वालों ने ये काम किया कि इनको SECTIONS में बांट दिया, सेक्शन वन टू थ्री, फिर उनमें सब सेक्शन डाल दिए, फिर क्लोज, फिर सब क्लोज डाल दिए। तो हमारे लिए आसान हो गया आइडेंटिफाई करना किसी कैपिटल गेन की अगर मुझे बात ढूंढनी है तो मैं सेक्शन फला फला सेक्शन में जाके ढूंढ लूँगा। अगर मुझे सैलरी की बात करनी है तो मैं सेक्शन पंद्रह से सत्रह, फिफ्टीन टू सेवनटीन में जाके देख लूँगा। ठीक है, तो इन्होंने सेक्शन में बांटा। तो सेक्शन वन हमेशा एक्ट का नाम बताता था, किस ईयर में आया और ये कहाँ पे एप्लीकेबल होता है, ये सेक्शन वन बताता है। ये हर किसी एक्ट पे अप्लाई होगा, जी एस टी हो गया, INCOME TAX हो गया, फेमा हो गया, कोई भी हिंदुस्तान का इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया, सेल्स एक्ट हो गया, कुछ भी एक्ट हो, ये हर एक्ट में अप्लाई होता है कि सेक्शन वन उसका हमेशा उसका नाम, एप्लीकेबिलिटी, किस साल में ये आया था। सेक्शन टू हमेशा डेफिनेशंस बताएगा, ये हर किसी एक्ट पे अप्लाई होंगी ये चीजें, हमेशा ध्यान रखना। सेक्शन वन उसके बेसिक बताएगा, सेक्शन टू में डेफिनेशंस होती है। मतलब अब जब भी हम एक्ट पढ़ते हैं तो हम कहाँ से पढ़ते हैं सर? सिंपली हमारे सामने तो नोट्स खुले हुए हैं। जी नहीं, ये जो नोट्स आए हैं ये नोट्स कहाँ से, ये बेयर एक्ट से आए हुए हैं। सर बेयर एक्ट क्या होता है? बेयर एक्ट का मतलब होता है जब कानून लिखा जाता है, हिंदुस्तान में जब कानून लिखा जाता है तो उसको बोलते हैं बेयर एक्ट, मतलब जो लॉ की लैंग्वेज होती है। अब सर उस लैंग्वेज में और इस लैंग्वेज में फर्क क्या है? अब देखिए क्या है कि बेयर एक्ट जब भी लिखा जाएगा, जो भी बेयर एक्ट लिखते हैं वो एक बात को हमेशा ध्यान रखते हैं कानून लिखने वाले कि जी हम किसी भी चीज़ को स्पेसिफाई करके नहीं बता सकते। लेट से उन्होंने किसी चीज़ को स्पेसिफाई कर दिया तो इतने हजारों केस बन सकते हैं, हजारों केस बन सकते हैं उस चीज़ को लेके। तो बेयर एक्ट हमेशा एक नॉर्मल लैंग्वेज लिखी जाती है ताकि वो सब पे अप्लाई हो जाए, कोई एक स्पेसिफिक चीज ना निकल के आए उसके सामने। ठीक है, तो बेयर एक्ट थोड़ा सा टफ होता है, उसको इतना इजीली नहीं पढ़ा जाता, बेयर एक्ट को डिकोड किया जाता है, तब ये एक सिंप्लीफाइड लैंग्वेज आती है। तो मैंने आज आपको बताया कि बेयर एक्ट क्या होता है, वहां से हमने ये नोट्स बनाए हैं बेयर एक्ट से, क्योंकि बेयर एक्ट को पढ़ना थोड़ा सा टफ होता है, एक लेमैन के लिए डायरेक्ट बेयर एक्ट पढ़ना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है।
चलिए जी, सेक्शन टू, जो INCOME TAX एक्ट का सेक्शन टू है वो पर्सन बताता है। पर्सन का मतलब क्या है? इंडिविजुअल का मतलब मैंने आपको बता ही दिया, मैं एक इंडिविजुअल हूं, मिस्टर राम एक इंडिविजुअल है। Individual means only a natural human being, male, female, minor, unsound mind. कोई भी मेल हुआ आदमी, फीमेल औरत, माइनर अभी डिस्कस करते हैं एक सेकंड में, और अनसाउंड माइंड बंदे। कोई भी बंदा हुआ जो एक नेचुरल ह्यूमन बीइंग है, जिसको क्रिएट नहीं किया गया, वो अपने आप पैदा हुआ है, वो क्या कहलाएगा? इंडिविजुअल कहलाएगा। मेल फीमेल मैंने बता दिया। अब हम माइनर की बात करते हैं। सर ये माइनर क्या होता है? अट्ठारह साल से नीचे कोई भी बच्चा होता है उसको माइनर बोलते हैं। अब क्या है, सरकार ने कहा भाई छोटा बच्चा खुद से डिसीजन नहीं ले सकता, कोई भी उसको बहला फुसला सकता है अगर उसकी इनकम भी होनी शुरू होगी। सर छोटे छोटे बच्चे कहाँ से इनकम जनरेट करते हैं? सर करते हैं, आपने बहुत से रियलिटी शो देखे होंगे, डांस इंडिया डांस वगैरह के बहुत से शो देखे होंगे, या फिर आजकल यूट्यूब चैनल पे बहुत से बच्चे छोटे छोटी उम्र में ही अपना टैलेंट दिखाने लगते हैं। अब उनकी इनकम जनरेट होने लगती है, लेकिन वो है तो माइनर। अब उनकी टैक्सेबल कैसे करें, ये हम क्लबिंग में जाके पढ़ेंगे। क्लबिंग एक चैप्टर पढ़ेंगे हम, जहां पे उस बच्चे की इनकम, कुछ स्पेसिफिक इनकम ऐसी है जो उसके पेरेंट्स के हेड में टैक्स कर दी जाती हैं। सरकार का मानना है, INCOME TAX का मानना है कि एक बच्चा खुद से डिसीजन नहीं ले सकता, उसका गार्जियन, मदर, फादर जो भी होंगे वो डिसीजन लेते हैं। तो सरकार ये मानती है कि ये पैसा उनका पैसा है, उसके पेरेंट्स का पैसा, तो वहाँ पे टैक्सेबल किया जाता है। कुछ छूट भी दी गई है। ये सारी बातें हम क्लबिंग एक चैप्टर पढ़ेंगे INCOME TAX में, वहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो वो कहता है कि इंडिविजुअल का मतलब होगा नेचुरल ह्यूमन बीइंग, कोई भी बंदा जो नेचुरल ह्यूमन बीइंग है वो इंडिविजुअल कहलाएगा। Income of minor unsound mind, unsound mind रहेगा। अनसाउंड माइंड मतलब जो थोड़ा सा दिमाग से संतुलित नहीं है, जिसका थोड़ा सा दिमाग हिला हुआ है, थोड़ा या ज़्यादा जो भी, तो ना तो माइनर खुद से डिसीजन ले सकता है, ना अनसाउंड माइंड, जिसका दिमाग ही ठीक नहीं है वो बंदा खुद से डिसीजन नहीं ले सकता। लेकिन वो बंदा इंडिविजुअल तो है, मैं इंडिविजुअल की कैटेगरी में तो रखूंगा। अब ये नहीं कह सकता कि वो तो जी कंपनी है या पार्टनरशिप फर्म है, नहीं, वो बंदा इंडिविजुअल जरूर कहलाएगा। तो इन्होंने कहा income of a minor and person of unsound mind, जिसका दिमाग ठीक नहीं है, असेस्ड मतलब उसकी इनकम असेस्ड होगी in the hands of manager, जो उसको मैनेज करता है अनसाउंड माइंड को या माइनर को, या गार्जियन, माता पिता, मामा, चाचा, फुआ, ताता, जो भी उनका लगता है, उसके हेड में उसकी इनकम टैक्सेबल होगी। In the case of deceased person, deceased का मतलब अगर किसी की डेथ हो जाती है असेसमेंट मतलब अगर उसका केस स्क्रूटनी में लग गया, INCOME TAX वालों ने बोल दिया चलो जी आपने रिटर्न फाइल की थी, जरा कागज ले आओ, कहाँ से आपका पैसा आया, कहाँ पैसा गया, अगर उसकी असेसमेंट हुई, would be made on the legal representative. जो उस बंदे का, जो भी बंदा बंदा डिजीज्ड हुआ है, मरा है, उस बंदे का जो भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव होगा, लीगल का मतलब जो कानून की नज़रों में रिप्रेजेंटेटिव हो, उसका बेटा बेटी या जो भी जिसको भी वो विल में बना के गया है, वो बंदा फिर उसकी असेसमेंट करवाएगा। ये सारी चीज़ें हम आगे डिटेल में पढ़ने वाले हैं। आप लोगों के मन में बहुत डाउट आते हैं, सर छोटा बच्चा है कैसे इसकी इनकम कैलकुलेट करें, सर कोई बंदा मर गया अब सरकार के पास थोड़ी ये पैसा लेने के लिए। जी नहीं, ऐसा नहीं होता। डिटेल में आपको बताया जाएगा कि कैसे उसकी असेसमेंट होगी, कौन जिम्मेदार होगा, कैसे उस पैसे की रिकवरी होगी। पर्सन में सबसे पहले इंडिविजुअल हमने आपको बता दिया, इंडिविजुअल मतलब सिंगल बंदा। उसके बाद H U F, Hindu undivided family. Hindu undivided family क्या है जी? Hindu undivided family income tax में तो डिफाइन नहीं की गई है। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का सेपरेट से एक वो एक्ट है जो जो वहाँ पे उसके लॉ प्रोविजंस बताए गए हैं, लेकिन एच यू एफ क्रिएट होती है बाय बर्थ। मतलब अगर कोई बंदा किसी परिवार में जन्म ले लेता है तो वहाँ पे वो एच यू एफ क्रिएट कर सकते हैं। सर एच यू एफ कैसे क्रिएट होते हैं, और एच यू एफ के थ्रू टैक्स प्लानिंग भी होती है। बहुत से बंदों को पता होगा, अगर नहीं पता हुआ तो मैं बता देता हूँ, एच यू एफ के थ्रू टैक्स प्लानिंग भी होती है, जो हम आने वाली क्लासों में डिस्कस करेंगे डिटेल में कि जी कैसे आप लोग एच यू एफ क्रिएट कर सकते हैं और आप अपना अच्छा खासा अमाउंट बचा सकते हैं, सेव कर सकते हैं, या फिर किसी भी क्लाइंट का अच्छा खासा अमाउंट सेव कर सकते हैं। H U F is not defined under the Income Tax Act. I T का मतलब हो गया income tax. However, it is treated as separate entity under Income Tax Act. Separate entity मानी जाएगी, मतलब क्या, मैं इंडिविजुअल हूं, मैं अलग बंदा माना जाऊंगा। अलग मानने का मतलब मतलब क्या है? अलग मानने का मतलब ये है कि जी आपका टैक्स सरकार अलग कैलकुलेट करेगी और जो एच यू एफ है उसका टैक्स अलग से कैलकुलेट होगा। हो सकता है इनके टैक्स रेट की कैलकुलेशन भी अलग अलग हो, हो सकता है इन पे टैक्स रेट भी अलग अलग लगते हो। आज की क्लास में डिस्कस करेंगे हम कि किस पे कितना टैक्स लगता है। तो इनको सेपरेट माना जाएगा, सेपरेट एंटिटी माना जाएगा अंडर INCOME TAX. ये नहीं है कि जी मैं इंडिविजुअल हूँ, मेरी ही एच यू एफ थी तो आप हम पे सेम टैक्स लगा दो, या एक बंदे ने तो दे दिया आप दूसरे पे भी मत लो, ऐसा नहीं होता। सेपरेट एंटिटी माना जाएगा, मतलब कानून की नज़रों में, आईज ऑफ लॉ, दोनों अलग अलग बंदे हैं।
As per Hindu law it consist all male lineal descendant, मतलब जो लीनियल डिसेंडेंट का मतलब है जो आगे आने वाली पीढ़ियां हैं, डिसेंडेंट हैं, from a common ancestor and include their wives and unmarried daughters. H U F में क्या क्या इंक्लूड होगा, एच यू एफ बनती कैसे? एच यू एफ बनती है जी मैं, मेरी आने वाली पीढ़ियां, मेरी वाइफ और मेरे बच्चे, और अगर मेरी बेटी की शादी नहीं हुई है, अनमैरिड डॉटर है, तो ये सारे बंदे मिला के एक एच यू एफ क्रिएट कर सकते हैं। सर एच यू एफ create करें क्यों? ये मैंने आपको बता दिया, टैक्स प्लानिंग में बहुत काम आती है। आप अच्छा खासा अमाउंट अपना सेव कर सकते हैं एच यू एफ के through. The status of H U F is received by birth not operation of law. ये मैंने बता ही दिया, जैसे ही आप हिंदू परिवार में जन्म लेते हैं तो आप ऑटोमेटिकली एच यू एफ का पार्ट बन जाते हैं। ऑपरेशन ऑफ लॉ कोई फॉर्म नहीं भरना पड़ता या कहीं जाके कोई फॉर्म सबमिट नहीं करवाना पड़ता कि जी मैंने तो ये फॉर्म भर दिया, ये सबमिट करवा दिया तो ये हो गया, मेरी एच यू एफ क्रिएट हो गई। नहीं, जैसे ही आपने जन्म लिया आप एच यू एफ क्रिएट होगी। Even a single man can member have H U F. क्या एक सिंगल बंदा एच यू एफ बना सकता है? जी हाँ। With effect from, W E F का मतलब होता है विद इफेक्ट फ्रॉम। ये शॉर्ट फॉर्म थोड़ा सा याद करते रहिएगा क्योंकि INCOME TAX में ये बहुत यूज होती है। W E F with effect from six of September two thousand five से ये कानून में चेंज आया कि जो एक सिंगल बंदा भी एच यू एफ क्रिएट कर सकता है, एच यू एफ चला सकता है। मतलब वो खुद अलग इंडिविजुअल अपनी अलग I T R file करे, एच यू एफ अपनी अलग I T R file करे। टैक्स प्लानिंग हो गई इसमें। Only co-censors sorry co-possessors have the right to partition. मतलब एच यू एफ अब इतनी बड़ी फैमिली होगी, मेरे भाई हो गए, मेरे बेटे हो गए, लीनियल डिसेंडेंट हो गए, मेरे फादर मदर हो गए, उनके बच्चे हो गए, ये सब के सब एक बहुत बड़ा परिवार हो जाता है। तो क्या हर कोई इस परिवार को एच यू एफ जो क्रिएट हुई थी उसको पार्टीशन करवा सकते हैं उस एच यू एफ को? जी नहीं, एच यू एफ का पार्टीशन सिर्फ और सिर्फ मेल मेंबर करवा सकते हैं, और वो भी चार डिग्री आगे आने वाली चार पीढ़ियां इंक्लूडिंग कर्ता। कर्ता का मतलब क्या है सर? कर्ता का मतलब है कि एक हेड ऑफ the family होगा, एक हेड ऑफ the family होगा, उसको बोलते हैं एच यू एफ में कर्ता, जो मुखिया होता है। जैसे गांव में मुखिया एक सरपंच होता है, हमारे देश का मुखिया प्रधानमंत्री है श्री नरेंद्र मोदी जी। तो ऐसे ही हर एच यू एफ में कर्ता होगा जो होली सोली रिस्पॉन्सिबल होता है उस एच यू एफ को रन करने के लिए, तो उसको बोलते हैं कर्ता। इंक्लूडिंग कर्ता, co-possessors may demand for the partition of H U F.
सिर्फ मेल मेंबर। आ, नीचे नोट लिखा हुआ है वाइफ डॉटर इन लॉ, मतलब जो बेटे की बहू है, can not be coparceners, however they can be member. वो मेंबर हो सकती है एच यू एफ की, लेकिन वो एच यू एफ के पार्टीशन के लिए नहीं बोल सकती कि जी एच यू एफ का पार्टीशन कर दो, बंटवारा कर दो जी। जी नहीं, आपको घर परिवार का बंटवारा करना है, जमीन जायदाद बांटनी है, वो अलग है, वो अलग है एकदम, उसके कॉन्सेप्ट ही अलग है, वो आप करते रहो। लेकिन अगर आपने एच यू एफ क्रिएट कर दी, एच यू एफ का अलग पैन कार्ड आता है, जैसे आपका एक पैन कार्ड बनता है इंडिविजुअल का, एच यू एफ का अलग से पैन कार्ड बनता है, तो उसके बंटवारे के लिए सिर्फ को को परसेंसर ही डिमांड रेज कर सकते हैं। को परसेंसर क्या होते हैं? जो चार डिग्री आगे चार पीढ़ियों तक इंक्लूडिंग करता, सिर्फ मेल मेंबर, उसमें जो बेटे हैं उनकी बहू या पोते हैं उनकी बहू या फिर जो वाइफ्स हैं वो नहीं कर सकते demand, only male member can demand. Jain और Sikh undivided families would also be assessed as H U F under income tax act. ये स्पेशल दिया गया है कि जैन और सिख हैं वो भी अनडिवाइडेड फैमिलीज हों, जो बंटवारा ना हुआ हो जिन फैमिलीज में, वो भी INCOME TAX के दायरे में आती है। Different opinion school of Hindu law. अब क्या है कि हिंदुस्तान में, पश्चिम बंगाल में और आसाम में एच यू एफ के अलग प्रोविजन है और बाकी अदर स्टेट्स में अलग प्रोविजन है। अगर कोई भी हमारे व्यूअर हैं वो आसाम से या वेस्ट बंगाल से हैं तो ये समझ लीजिए वहाँ पे एच यू एफ के अलग प्रोविजन होते हैं। वहाँ पे क्या होता है जी और हिंदुस्तान में क्या होता है, जो मैंने अभी तक बताया वो आपको apart from West Bengal and Assam बताया। लेकिन वेस्ट बंगाल और आसाम में ऐसा कुछ खास क्या होता है, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे बाय बर्थ नहीं माना जाता। वो कहते हैं nobody acquire the right share in the property by birth if karta is alive. मतलब अगर कर्ता जिंदा है तो बाय बर्थ वो वहां पे राइट नहीं होता उसका प्रॉपर्टी में, लेकिन बाहर होता है। Once acquire the right to the family property by his birth, उसकी प्रॉपर्टी में बाय बर्थ उसका राइट हो जाता है। तो वेस्ट बंगाल और आसाम में क्या है, thus the children do not acquire any right share in the family property if his father is alive, अगर उसके पिता जिंदा है, and children will acquire right share in the property only after the death of his father. जब उसके पिता की डेथ हो जाएगी तो पश्चिम बंगाल और आसाम में तभी वो प्रॉपर्टी का हिस्सेदार होता है, जबकि रेस्ट ऑफ इंडिया में जैसे ही उसने जन्म लिया वो प्रॉपर्टी का हकदार हो जाता है। तो ये अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स है बेसिकली, वहाँ पे ऐसा चलता है, बाकी हिंदुस्तान में ऐसा चलता है। चलिए जी, दो डेफिनेशंस मैंने अभी तक आपको बताई है, पर्सन की डेफिनेशंस हम आज देख रहे हैं, section two clause thirty one.
तो अभी तक मैंने आपको बताया कि जो पर्सन था, पर्सन की डेफिनेशंस बताई, सेक्शन टू में डेफिनेशन लिखी हुई है पर्सन की, पर्सन में इंडिविजुअल मैंने आपको समझा दिया, एच यू एफ मैंने आपको समझा दिया। चलिए जी, तो हम क्या पढ़ रहे थे, कंपनी की डेफिनेशंस पढ़ रहे थे। कंपनी होती क्या है, जो भी कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड होगा, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में इनकॉर्पोरेट हुई है कंपनी, या फिर companies act nineteen fifty six में कोई भी रजिस्टर्ड हुई है इंडिया में, तो उसको इंडियन कंपनी कहेंगे। सर इंडियन कंपनी मतलब कोई और भी कंपनी होती है? जी हाँ, एक फॉरेन कंपनी भी होती है। फॉरेन कंपनी कौन? जो इंडिया में रजिस्टर्ड नहीं होती, जो बाहर रजिस्टर्ड होती है, जो उनको फॉरेन कंपनीज कहा जाता है। अब आपने एम एन सी का नाम सुना होगा, बहुत सी कंपनियां हैं तो इंडिया में आके कोई रजिस्टर कर लेती है अपनी कंपनी, या बाहर से अपना बिजनेस करती है, लेकिन बिजनेस जरूर करती है। तो ऐसी कंपनियों को फॉरेन कंपनी कहा जाता है। तो company has a much wider meaning under the income tax act than companies act. It means an Indian company. Indian company का मतलब क्या है, जो इंडिया में रजिस्टर्ड हो, अभी पढ़ेंगे इसको, और अपना बिजनेस इंडिया से ही करती हो। उसकी जो मीटिंग्स हैं, बोर्ड मीटिंग्स हैं, ए जी एम है, एनुअल जनरल मीटिंग, ए जी एम बोलते हैं उसको, जो साल में एक बार होती है, वो इंडिया से ही एग्जीक्यूट होती हों, तो ऐसी कंपनीज को इंडियन कंपनी बोलते हैं। ये बात ध्यान रखना, इंडियन कंपनी का टैक्स रेट अलग है और फॉरेन कंपनी का टैक्स रेट अलग है, इसीलिए इसकी बाइफर्केशन की गई है, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं थी। सब अगर एक ही टैक्स रेट होता, मान लीजिए let's say thirty percent tax rate होता हर कंपनी पे, तो मुझे बाइफर्केट करने की ज़रूरत क्या है? सरकार कहती कोई बात नहीं, आप इंडियन कंपनी हो चाहे फॉरेन कंपनी हो, हमें तो आपसे टैक्स लेना ही है। Any body corporate under the foreign law, foreign company हो जाएगी वो। <clears throat> Any institution, association, body, whether incorporated or not, चाहे वो इनकॉर्पोरेट हुई या नहीं हुई। इसने पहली लाइन क्या बोली कि company has a much wider meaning under income tax act than companies act. Companies act में कंपनी का मतलब होता है कि जो वहां पे रजिस्टर्ड है, उस एक्ट में रजिस्टर्ड है। लेकिन यहाँ पे INCOME TAX में इन्होंने कहा भाई एक तो इंडियन कंपनी जो आप लोग कंपनीज एक्ट में कहते हो, दूसरा फॉरेन कंपनी भी, तीसरा अगर सी बी डी टी चाहे वो रजिस्टर्ड है या नहीं है, कोई भी इंस्टीट्यूट, कोई भी एसोसिएशन, कोई भी बॉडी चाहे रजिस्टर्ड है नहीं है, वेदर इंडियन और not Indian, चाहे इंडिया में चाहे इंडिया से बाहर, which is declared by, declare किया गया है, घोषित किया गया है, किसके थ्रू, बाय जनरल और स्पेशल ऑर्डर। कोई जनरल ऑर्डर पास कर दिया कि जी ये फला फला कंपनी इस बिजनेस में जो जो ये बिजनेस करती है ये सारी कंपनियां, या फिर स्पेसिफिक बोल दिया कि जी अमेजोन कंपनी या माइक्रोसॉफ्ट कंपनी Order of C B D T, Central Board of Direct Taxes. C B D T के फुल फॉर्म है Central Board of Direct Tax. जो हम डायरेक्ट टैक्स पढ़ रहे हैं, INCOME TAX, उसको जो गवर्न करता है, कौन गवर्न करता है भाई? चलाने के लिए भी तो कोई चाहिए। INCOME TAX क्या करता है? INCOME TAX जो डिपार्टमेंट आप लोगों ने सुना है, वो सिर्फ ये करता है कि वो रेगुलेशंस चेक करता है कि किसी इनकम ने तो सॉरी किसी बंदे ने, किसी कंपनी ने, किसी फर्म ने कोई I T R file कर दी तो वो उसको देखता है उसने सही फाइल की, नहीं फाइल की, ये प्रोविजंस हैं, ये SECTIONS हैं, ये फॉलो किए नहीं किए। लेकिन INCOME TAX एक्ट को रेगुलेट कौन करता है? ये SECTIONS लेके आने हैं, ये SECTIONS डिलीट करने हैं, ये टैक्स इवेजन हो रहा है, इसको कैसे हमें डिटेक्ट करना है, ये सारी चीज़ें सी बी डी टी गवर्न करती है। Central Board of Direct Taxes, ये एक संस्था है इंडिया में, ये चलाती है INCOME TAX एक्ट को। तो हम कंपनी पढ़ रहे हैं, INCOME TAX में किस किस को कंपनी माना जाएगा? तो जो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है वो कंपनी, जो फॉरेन कंपनी है वो कंपनी, या सी बी डी टी किसी को भी बोल दे कि जी मैं इसको कंपनी मानूंगा इस इंस्टीट्यूट को, तो वो कंपनी। सी बी डी टी क्यों मानेगा? उसके कुछ अपने रीजंस होंगे, या तो टैक्स रेट का डिफरेंस हो रहा होगा, हो सकता है कोई टैक्स प्लानिंग करके अपने इंस्टीट्यूट को कम स्लैब रेट में ले आए। स्लैब रेट का मतलब सर कंपनी पे लगता है पच्चीस परसेंट या तीस परसेंट, दो टैक्स रेट है, अभी आज पढ़ेंगे। तो किसी इंस्टीट्यूट को हो सकता है वो इंडिविजुअल, ए ओ पी, बी ओ आई, आज सारी चीज़ें पढ़ेंगे, इनमें कैटेगराइज करके वो टैक्स रेट कम लगवाने की कोशिश करें, उन पे लगता हो दस परसेंट, तो सी बी डी टी को लोग नहीं जी तो कंपनी होनी चाहिए थी, इसके तो सारे फीचर्स कंपनी वाले हैं, ये तो टैक्स सेविंग कर रहा है। तो सी बी डी टी एक सिंपल एक सर्कुलर वो सॉरी सर्कुलर एक स्पेशल ऑर्डर या जनरल ऑर्डर पास कर देगी, फला फला कंपनी या फला फला टाइप्स की कंपनियां या फला फला इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशन, कोई भी एसोसिएशन या फिर कोई भी बॉडी, ये सारी कंपनी है जी, और आपको पंद्रह या दस परसेंट टैक्स रेट नहीं देना, आपको टैक्स देना है पच्चीस या तीस परसेंट, ट्वेंटी फाइव और थर्टी परसेंट से। तो इसलिए उन्होंने कह दिया INCOME TAX में कि जी सी बी डी टी जिसको बोल देगी ये कंपनी है तो वो कंपनी है। फिर अगला पॉइंट है एनी इंस्टीट्यूशन, एसोसिएशन और body which is assessable और वाज असेस्ड। एसेस का मतलब मैंने समझाया था, जिसकी कैलकुलेशन चल रही हो, जिसकी गणना की जा रही हो कि जी इसकी इनकम कैसे कैलकुलेट हुई, क्या हुआ, असेसमेंट जिसकी चल रही है, assessed as a company for any assessment year under income tax act, कि किसी भी साल में, किसी भी ईयर में INCOME TAX एक्ट में उसको क्या बनाया गया था, कंपनी बनाया गया था, एज ए कंपनी असेस किया गया था, उसकी कैलकुलेशन, उसकी इनकम की कैलकुलेशन INCOME TAX में एज ए कंपनी हुई थी, उसको भी अब हम कंपनी ही मानेंगे। कमेंसिंग ऑन और बिफोर एक चार उन्नीस सौ सत्तर, एक चार उन्नीस सौ सत्तर से पहले उसको असेस किया गया था किसी भी बॉडी को, किसी भी इंस्टीट्यूशन को, तो उसको आज भी मैं कंपनी के दायरे में रखूंगा।
चलिए अब यहाँ पे डिटेल में पढ़ते हैं। डोमेस्टिक कंपनी, ये सारी चीज़ें मैं आप आपको बताता हूँ, थोड़ा सा फास्ट चलते हैं अब यहाँ पे हल्का सा। डोमेस्टिक कंपनी का मतलब क्या होगा? इंडियन कंपनी मतलब जी any other company which has made prescribed arrangements for declaration and payment of dividend within India payable out of taxable income in India। मतलब क्या है जी? डोमेस्टिक कंपनी, डोमेस्टिक मतलब जो इंडियन कंपनी है उसको डोमेस्टिक कंपनी बोलेंगे। तो वो कहता कोई भी इंडियन कंपनी, इंडियन कंपनी मतलब जो इंडियन कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह और इंडियन कंपनीज एक्ट उन्नीस सौ छप्पन में रजिस्टर्ड हो, दो एक्ट में जहां भी रजिस्टर्ड होगी उसको मान लिया जाएगा। और उसके अलावा मैंने कंडीशंस बताई थी, हाँ जी, क्या कंडीशन बताई थी उसके अलावा, थोड़ा ध्यान दीजिए। उसके अलावा मैंने कंडीशंस ये बताई थी, उसका इनकॉर्पोरेट इंडिया में हुई हो, इस एक्ट में रजिस्टर्ड हुई और वो अपना बिजनेस यहीं से ऑपरेट कर रही हो, इंडिया से ही ऑपरेट कर रही हो, उसकी ए जी एम वगैरह, बोर्ड मीटिंग्स वगैरह सब इंडिया में हो रही हो, ठीक है। हमारे यहाँ स्टूडेंट्स भी बैठे हुए फेस टू फेस में, तो अभी उनसे थोड़ा सा डिस्कशन चल रहा था बीच में। Any other company which has made prescribed arrangement for declaration and payment of dividend within India. Sir dividend क्या होता है? डिविडेंड का मतलब होता है, लेट से आपने किसी भी कंपनी में कुछ पैसा इन्वेस्ट किया, अब मान लीजिए इस टाइम पे पेटीएम का शेयर छह सौ कुछ के करीब चल रहा है, हालांकि वो शेयर मैंने ग्यारह सौ साढ़े ग्यारह सौ रुपये में खरीदा हुआ था। अब क्या है, अगर वो शेयर डिविडेंड देने वाला है, ये सबकी क्लासिफिकेशंस होती हैं शेयर्स की, डिविडेंड, नॉन डिविडेंडेबल जो भी है। डिविडेंड का मतलब होता है सालाना कुछ पैसा, वो चाहे वो शेयर मेरा ग्यारह सौ बीस पे लेट से मैंने खरीदा था, आज वो शेयर साढ़े छह सौ चल रहा है, मैं नुकसान में हूँ, बट स्टिल अगर कंपनी ने डिविडेंड डिक्लेयर किया कि जी हम इस शेयर्स पे डिविडेंड दे रहे हैं, मैं पर शेयर हो सकता है वो दस रुपये पंद्रह रुपये पर शेयर डिविडेंड दे दे अपनी तरफ से, हालांकि मैं लॉस में चल रहा हूँ, ग्यारह सौ बीस पे मैंने खरीदा, आज की डेट पे साढ़े छह सौ रुपये चल रहा है, मैं अपना लॉस में हूँ, बट कंपनी अपनी तरफ से कहेगी जी हमने मुनाफा कमाया था, कंपनी जो जो मुनाफा कमाया उसमें से शेयर होल्डर्स को जो बांट देती है उसको डिविडेंड बोलते हैं, पर शेयर डिविडेंड दिया जाता है। तो इन्होंने कहा डोमेस्टिक कंपनी वो भी होगी जो इंडियन कंपनी होगी, या फिर कोई भी कंपनी जिसने अरेंजमेंट कर रखे हैं, जो डिक्लेयर, डिक्लेयर मतलब जो अनाउंस करती है dividend, and हमेशा INCOME TAX में हमेशा ध्यान रखना, यहाँ पे और नहीं है, यहाँ पे एंड है। एंड का मतलब डिक्लेयर करने से आप इंडियन कंपनी नहीं हो जाओगे साहब, आपको पेमेंट भी करनी पड़ेगी। सिर्फ ये नहीं है कि आपने डिक्लेयर कर दिया कि जी हम दस पर शेयर दस रुपए का डिविडेंड देंगे सारे शेयर होल्डर को, जी नहीं, देने के डिक्लेयर करने के साथ साथ देना भी है। Payment of dividend within India, payable out of, किस में से दोगे? टैक्सेबल इनकम इन इंडिया, जो इनकम इंडिया में टैक्स होगी उस पे आप डिविडेंड दोगे, उसमें से, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो फॉरेन की इनकम आ गई आपकी उसमें से डिविडेंड दे दिया, कुछ और इनकम आ गई, नहीं, जो इंडिया में टैक्सेबल होगी उसमें से आप डिविडेंड दोगे तो आप इंडियन कंपनी कहलाओगे, डोमेस्टिक कंपनी। डोमेस्टिक कंपनी पे टैक्स रेट कम है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, उस पर थर्टी या ट्वेंटी फाइव परसेंट है और फॉरेन कंपनी पे फोर्टी परसेंट का टैक्स रेट है, इसलिए यहाँ पे इतनी बाइफर्केशन चल रही है। अब यहाँ पे इंडियन कंपनी को इन्होंने ये ये कर दिया कि जी इंडियन कंपनी क्या है। Indian company means if the company satisfy the following condition, company should have been formed and registered. मैंने बता दिया जी income tax act companies act nineteen fifty six और टू थाउजेंड थर्टीन में रजिस्टर्ड होगी। रजिस्टर्ड ऑफिस और principal office company should be in India, जैसे मैंने अभी इनसे पूछा था कि उसका रजिस्टर्ड ऑफिस इंडिया में होना चाहिए तो वो इंडियन कंपनी होगी। Indian company include the following if their registered principal office in India. इन्होंने कहा अभी भी इनका पेट नहीं भरा इंडियन कंपनी को डिफाइन करते करते, इन्होंने और बोल दिया कि जी अभी तक जो भी आपने पढ़ा वो तो इंडियन कंपनी है ही है, ये भी इंडियन कंपनी कौन कौन सी है जी अब और बता दो। A corporation establish by under a central state और प्रोविजनल एक्ट, कोई भी सेंट्रल एक्ट कोई भी स्टेट एक्ट में कोई भी कंपनी एस्टेब्लिश की गई है, जैसे स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन, इसको भी कंपनी बना दिया इन्होंने। फाइनेंशियल कॉरपोरेशन जो एक स्टेट एक्ट में या सेंटर के एक्ट में रजिस्टर्ड होगी। कोई भी दूसरा institution association body declared by C B D T to be a company, C B D T ने डिक्लेयर कर दिया, ये मैं आपको बता भी रहा था अभी। जम्मू एंड कश्मीर के लिए उन्होंने बताया, एक बात हमेशा ध्यान रखना, बहुत से एक्ट हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान में लग जाएंगे लेकिन जम्मू कश्मीर में नहीं लगेंगे। जम्मू कश्मीर का अपना अलग एक्ट लगते हैं, लेकिन कुछ टाइम से काफ़ी एक्ट जैसे जी एस टी वगैरह हो गई, ये अब जम्मू कश्मीर में भी लगने लग गए। तो बहुत से एक्ट ऐसे हैं जो जम्मू कश्मीर में अलग चलते हैं और बाकी हिंदुस्तान में अलग चलते हैं। जैसे मैं अभी भी आपको एच यू एफ की बता रहा था कि जी एच यू एफ के जो प्रोविजन है वो आसाम और वेस्ट बंगाल में अलग है, बाकी हिंदुस्तान में अलग है। तो ऐसे ही इंडियन एक्ट्स जितने भी maximum Indian acts Jammu Kashmir में अलग चलते हैं और बाकी हिंदुस्तान में अलग चलते हैं, कहीं भी आप पढ़ोगे। तो इन्होंने कहा for Jammu and Kashmir J and K company formed and registered under any law, किसी भी लॉ में force in Jammu and Kashmir, Jammu Kashmir कोई स्पेसिफिक लॉ होगा कंपनी के लिए, उसमें अगर वो बनी है तो वो भी company. Union territory Dadra Nagar Haveli, Dadra Nagar Haveli, Goa, Daman Diu, Pondicherry, company formed registered under any law for that territory, उस टेरिटरी का अगर कोई स्पेसिफिक लॉ है और उसमें रजिस्टर्ड है तो उनका भी हम इंडियन कंपनी मान लेंगे। तो एक वाइड डेफिनेशन है इंडियन कंपनी की। कभी आपका क्लाइंट आपके पास आ जाए, हो सकता है आजकल ऑनलाइन का बहुत काम चल रहा है सर, ऑनलाइन बहुत काम आता है, वो लोग आपसे पूछ लें कि जी हम तो यूनियन टेरिटरी में दादरा नगर हवेली से बात कर रहे हैं, गोवा से बात कर रहे हैं और हमारी यहाँ रजिस्टर्ड है, तो वो क्या इंडियन कंपनी मानी जाएगी कि वो दादरा नगर हवेली की कंपनी मानी जाएगी? तो यहाँ पे आप उसको समझा सकते हो ऐसे, ठीक है। आपको ये चीज़ें बहुत काम आने वाली। अगले बार कहता है जी फॉरेन कंपनी, भाई इतना बड़ा वाइड डेफिनेशन पढ़ा दी, हमारा तो गला भी सूख गया बताओ। तो अगर इन्होंने इतनी बड़ी डोमेस्टिक कंपनी पढ़ा दी, लास्ट में उन्होंने बहुत सिंपल और बहुत सुंदर लाइन लिख दी, कहता कोई भी company which is not a domestic company, मतलब जी अगर कोई कंपनी डोमेस्टिक नहीं है, अभी जो मैं पढ़ा रहा था आपको इतनी देर से, अगर कोई भी कंपनी डोमेस्टिक कंपनी नहीं है, अगर वो इस डेफिनेशंस में फॉल कर गई, अगर वो यहां फॉल कर जाती है तो होगी जी वो डोमेस्टिक कंपनी। और इसके अलावा सारी कंपनी उन्होंने बोल दिया फॉर फॉरेन कंपनी, और उन पे फोर्टी परसेंट टैक्स लगा दिया। लो रेट भी आसानी से, F for foreign, F for forty, forty percent tax rate है, ठीक है। तो फॉरेन कंपनी इन्होंने सिंपल बोल दिया a company which is not a domestic company. तो सबसे पहले आप ये देख लो, अगर आपको कंपनी की डेफिनेशन में कवर करना है तो क्या ये डोमेस्टिक कंपनी में कवर हो रही है या नहीं हो रही है। अगर वो डोमेस्टिक कंपनी में कवर हो गई तो ठीक है जी, हम उस पर ट्वेंटी फाइव या थर्टी परसेंट का टैक्स रेट लगा देंगे। अगर वो वहां कवर नहीं होती है तो सिंपल उस पर फोर्टी परसेंट फॉरेन कंपनी मान लेना जी। कंपनी दो ही, या तो डोमेस्टिक कंपनी या फॉरेन कंपनी।
आगे एक छोटा सा पार्ट है, ये आप घर पे भी रीड करोगे आसानी से समझ आ जाएगा। अगर किसी को छोटा डाउट रहे इसमें तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपको डिटेल बता दूंगा। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना वो था, तो मैंने इसलिए आपको पढ़ा दिया डिटेल में। आगे आगे जी पार्टनरशिप फर्म, कंपनी में जो बंदा कंपनी रन करता है या कंपनी में टर्मिनोलॉजी यूज होती है शेयर होल्डर, डायरेक्टर्स, ठीक है। फर्म में होती है पार्टनर्स। पार्टनर फर्म का मतलब क्या? फर्म फर्म का मतलब हुआ कि let's so let's say एक एक्स बंदा है, एक वाई बंदा है, दोनों जा रहे थे कहीं एक फैमिली ट्रिप पे। दोनों के मन में ख्याल आया कि चलो जी क्यों नहीं कोई बिजनेस शुरू करते हैं। कहते जी चलो बिजनेस शुरू कर लेते हैं। दोनों मेरे पास आए ट्रिप खत्म होने के बाद कि सर ऐसे ऐसे हमें एक बिजनेस शुरू करना है। मैंने कहा जी किस चीज़ का बिजनेस शुरू करना है? कहता है जी टेक्सटाइल का बिजनेस शुरू करना है। मैंने कहा ठीक है जी। कहता आप हमें सलाह दो कि हम क्या करें। उनका क्या करो, बिजनेस करो। कहते बिजनेस तो करें लेकिन हिंदुस्तान में बिजनेस करना बहुत डिफिकल्ट है, इतना आसान नहीं है। इंडेक्सेशन जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है उसमें भी हम काफ़ी नीचे हैं, इतनी कंप्लायंस है भर भर के। वो कहते जी आप हमें कोई सिंपल सोबर सी सलाह दो, आप सीए हो, आप हमें बताओ कि हम बिजनेस तो हमने डिसाइड कर लिया कि जी हमें टेक्सटाइल का बिजनेस करना है, लेकिन पर्सन हम क्या बने। आप जो क्लास में बच्चों को पढ़ाते रहते हो, हमने सुना है कि क्लास में आप बच्चों को पढ़ाते हो कि जी पर्सन की डेफिनेशंस ये हैं, ये इंडिविजुअल्स हैं, ये फर्म है, ये एल एल पी है, ये कंपनी है। अब आया क्लाइंट के दिमाग में बात ये, अब आपके दिमाग में भी आई होगी कि जी कल को अगर क्लाइंट ने आपसे पूछ लिया आके कि जी हमने ये बिजनेस करना है, हम दस बंदे हैं, अब बेनिफिशियल बताओ जिसमें कम कंप्लायंस हो, कम टैक्स देना पड़े, आपकी भी कंप्लायंस कम हो इसलिए फीस कम चार्ज करो आप, तो आप क्या सलाह दोगे? मैंने कहा जी सबसे पहले काम करो, अब आप या तो टैक्स रेट देख लो या कंप्लायंस देख लो और मेरी फीस देख लो। ये कहते हैं जी एक काम करो, कंप्लायंस कम करवा दो, टैक्स रेट बेशक ज़्यादा हो, हम पाँच सात परसेंट टैक्स ज़्यादा दे देंगे, लेकिन ना ये भड़क नहीं ली जाती हमसे कि ये फॉर्म भरो वो फॉर्म भरो ये करो वो करो। तो कंपनीज एक्ट में बहुत सी कंप्लायंसेज हैं आपकी, बहुत कंप्लायंस करनी पड़ती है। ROC की फाइलिंग है, हम पढ़ेंगे अपनी जो क्लासें धीरे धीरे जाएंगे, हम आपको ROC भी सिखाएंगे इस क्लास में कि ROC कंप्लायंस कैसे की जाती है। तो ROC में बहुत कंप्लायंस। मैंने कहा जी काम करो फिर अब पार्टनरशिप फर्म बना लो।
कहता जी वो क्या होती है? कहता पार्टनर तो हम वैसे ही हो गए जी फिफ्टी फिफ्टी के, फर्म क्या बनानी है, हम ऐसे ही चला लेते। मैंने कहा नहीं सर, आपको फर्म रजिस्टर्ड करानी पड़ेगी, ऐसे नहीं है। कई बार क्या होता है, पार्टनरशिप फर्म भी दो तरीके से बनती है, एक रजिस्टर्ड पर्टिकुलर स्टेट में जाके रजिस्टर्ड होगी जिस भी स्टेट का है, एक होता है अनरजिस्टर्ड। सिंपल क्या किया, एक स्टैम्प पेपर लिया, दोनों बंदों ने अपनी गवाही दी कि जी हम ये ये बंदे हैं, यहाँ यहाँ रहते हैं, ये ये हमारी टर्म कंडीशन होगी, हम बिजनेस करने जा रहे हैं। बिजनेस कर लो, पार्टनरशिप फर्म बन जाएगी, पार्टनरशिप फर्म का पैन कार्ड आ जाएगा, लेकिन आप किसी को शू नहीं कर पाओगे कभी भी। मान लीजिए आपने आज बिजनेस शुरू किया, सामने वाली पार्टी से आपकी लड़ाई हो गई, अगर आपकी अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म है, आपने शुरू में कंप्लायंस का खर्चा कम बताया, सी ए साहब ने मांगे इसके लेट से मान लीजिए दस हज़ार रुपये कि जी पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर्ड करवा दूंगा, दस हज़ार रुपये लगेंगे। आप चले गए किसी एडवोकेट के पास या किसी नए नवेले अकाउंटेंट के पास जिसको नॉलेज कम थी, उन्होंने कहा ले सी ए साहब तो लूट रहे हैं आपको, दस हज़ार रुपये में मांग रहे हैं आपसे, किस बात के दस हज़ार रुपये, लाइए ढाई हज़ार रुपये, पार्टनरशिप फर्म बना देता हूँ। आपको लगा कोई वाकई में सी ए साहब लूट रहे हैं, लेकिन आपको डिफरेंस पता होना चाहिए था कि सी ए साहब आपका पक्का काम करके देंगे, दस हज़ार में आपकी फर्म रजिस्टर्ड कराएंगे उस स्टेट में, उस स्टेट के पार्टनरशिप एक्ट में। अनरजिस्टर्ड में रजिस्टर्ड, ये अनरजिस्टर्ड आपके सामने मैं बता रहा हूँ, स्टैम्प पेपर और ये सिग्नेचर करवा दिए जाएंगे, अटॉर्नी से एक थप्पा लगवा दिया जाएगा, अटेस्ट करवा दिए जाएंगे सारे पेपर, बन गई जी partnership firm. Income tax department आपको पैन कार्ड दोनों पे देगा, इस पे भी पैन कार्ड देगा, इस पे भी पैन कार्ड देगा, सेम पैन कार्ड देगा। आपको लगेगा भाई हमें तो ठग रहे थे सी ए साहब। लेकिन अब मान लीजिए आपने कोई करोड़ दो करोड़ का, लाख दो लाख पाँच लाख दस लाख का माल खरीदा था और वो माल खराब आ गया, अब आपको वो माल वापस करना है, अब वो माल वापस ले रही थी सामने वाली पार्टी, आपने उठा के कोर्ट केस कर दिया। कोर्ट पूछेगी आपसे भाई आप रजिस्टर्ड हो कि अनरजिस्टर्ड हो, फर्म कहाँ है आपकी? कहता जी ये रही, ढाई हजार में बनवाई थी अकाउंटेंट से या किसी एडवोकेट से या किसी और से। कहेगा फर्म है कहाँ, एग्जिस्टेंस कहाँ है फर्म का, रजिस्ट्रेशन लेटर तो लेके आओ। कहता सर ये रहे कागज। कह रहा ये सिर्फ स्टैम्प पेपर पे आप लोगों ने कंसेंट दी है कि हम दोनों मिलके बिजनेस करेंगे, रजिस्टर्ड फर्म कहाँ है आपकी? तो ये बात हमेशा ध्यान रखना, फर्म हमेशा रजिस्टर्ड होनी चाहिए, वरना आपका आप किसी को शू नहीं कर सकते, कोर्ट में आप केस नहीं डाल सकते किसी के ऊपर। तो ये दोनों बंदे आए मेरे पास, कहते हैं सर हमें एक पार्टनरशिप फर्म, एक काम करो, हमें कुछ ऐसी बताओ जिसमें कंप्लायंस कम हो, टैक्स रेट हम देख लेंगे। मैंने कहा जी ठीक है कोई बात नहीं, आप एक काम करो पार्टनरशिप फर्म बना दो। कहते जी कितना परसेंट टैक्स रेट लगेगा? मैंने कहा थर्टी परसेंट, पार्टनरशिप फर्म पे थर्टी परसेंट टैक्स रेट लगता है। कहते कंपनी पे कितना लगेगा? मैंने कहा जी ट्वेंटी फाइव परसेंट।
कहता फिर तो कंपनी बना लेते। मैंने कहा आपकी मर्जी, कंपनी में कंप्लायंस इतनी है, पाँच परसेंट आपको ज़्यादा ही देना पड़ जाएगा, पाँच परसेंट से भी। तो पार्टनरशिप फर्म क्या होती है? पार्टनरशिप फर्म मीन्स कोई भी दो बंदे मिलके एक फर्म चला रहे हैं, मतलब एक फर्म रजिस्टर्ड करवाई उन्होंने, रजिस्टर्ड और नॉट, देखिए यही बात इन्होंने लिखी है यहाँ पे, चाहे वो रजिस्टर्ड है चाहे वो रजिस्टर्ड नहीं है, पार्टनरशिप फर्म हो जाएगी वो। रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड का मैंने आपको डिफरेंस समझा दिया। Firm means partnership firm registered और not and include L L P, मतलब लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। L L P का मतलब लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। सर दोनों में फर्क क्या है? नाम से ही आपको पता चल रहा है, एक पार्टनरशिप फर्म है, एक लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म है। मतलब अगर आपने एल एल पी बनाई तो जैसे कंपनी होती है ना, कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। सर ये क्या बोल दिया, सेपरेट लीगल एंटिटी, इतने भारी भरकम शब्द। सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब है कि जो कंपनी के शेयर होल्डर हैं, डायरेक्टर्स हैं, वो अलग हैं और कंपनी अलग है। मतलब कंपनी दिखती कहाँ है? कंपनी दिखती कहीं नहीं है, लेकिन लॉ की नज़रों में कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, उसकी टैक्स कैलकुलेशन अलग चलती है, इंडिविजुअल की अलग चलती है, डायरेक्टर्स की अलग चलेंगी। तो एल एल पी भी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। सेपरेट मतलब अलग, लीगल मतलब लॉ की नज़रों में, एंटिटी मतलब एक संस्था, एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। मतलब कंपनी के डायरेक्टर शेयर होल्डर अलग हैं, कंपनी अलग है। अगर कोई गाज गिरेगी तो पहले कंपनी पे गिरेगी, अगर कंपनी ने फ्रॉड किया है तो उसमें देखा जाएगा किसकी वजह से ये गलत काम हुआ है, उस बंदे को पकड़ा जाएगा, ना कि शेयर होल्डर डायरेक्टर्स को पकड़ा जाएगा। लेकिन अगर इंडिविजुअल प्रोप्राइटरशिप में अगर आप बिजनेस कर रहे हो और कुछ भी गलत काम आपने कर दिया, तुरंत आपको पकड़ा जाएगा जो बंदा वो बिजनेस कर रहा है। ये डिफरेंस होता है कंपनी में और नॉर्मल प्रोप्राइटरशिप में। तो इन्होंने कहा कि include limited liability partnership. Limited liability मतलब उसकी लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है पार्टनर्स की, मतलब कि जो गाज गिरेगी फिर एल एल पी पे गिरेगी, उनकी लायबिलिटी लिमिटेड है। लेकिन एक जो पार्टनरशिप फर्म होती है, नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म जो रजिस्टर्ड या अनरजिस्टर्ड होती है, उसमें अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। मतलब अगर कल को लॉस हो गया तो पार्टनर के घर से भी रिकवर किया जाएगा। लेकिन लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में ये उनके घर से रिकवर कुछ नहीं कर सकते, उसकी प्रॉपर्टी नहीं बिकवा सकते। लेकिन पार्टनरशिप फर्म में उनके घर से रिकवर किया जाएगा। कोई भी अगर सरकार को टैक्स लेना हो, कोई फाइन पेनल्टी लेनी होगी। प्रोप्राइटरशिप में भी यही है, वो जो पैसा है उसके घर से रिकवर किया जाएगा प्रोप्राइटर के। लेकिन अगर कंपनी है, डायरेक्टर के घर से कोई भी फाइन पेनल्टी टैक्स रिकवर नहीं कर पाओगे आप, क्योंकि सेपरेट लीगल एंटिटी, लॉ की नजरों में company L L P limited liability partnership अलग अलग है।
पार्टनरशिप रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड का मैंने आपको समझा ही दिया है। Partnership firm has same meaning as assigned in the Indian Partnership Act, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है जी सेम मीनिंग है जो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट अलग होता है, Indian sorry Indian Partnership Act अलग हो गया, INCOME TAX एक्ट अलग हो गया, कंपनीज एक्ट अलग हो गया, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट वो अलग एक्ट हो गया, तो बहुत एक्ट बने हुए हैं। However for income tax purpose, I T का मतलब होता है income tax purpose, a minor, minor मैंने आज ही बताया आपको कि जो अट्ठारह साल से कम होता है INCOME TAX में। अदर लॉ में उम्र हो सकता है उन्होंने कुछ अलग दे रखी हो, शादियों में पता नहीं कितनी उम्र है माइनर की अभी, लेकिन इंडिया INCOME TAX में एटीन ईयर है। A minor admitted to the benefit of existing partner would also be treated as partner. उसको हम पार्टनर ट्रीट जरूर करेंगे, उन्होंने स्पेसिफिक लिख दिया। भाई ये मत सोचना कि माइनर की क्लबिंग कर देते हम कि जी ये अपने डिसीजन लेगा कैसे, कैसे इसको पता चलेगा कि ये पैसा कहाँ लगाना कहाँ से निकालना। लेकिन पार्टनरशिप फर्म में उसको हम पार्टनर एडमिट कर रहे हैं। मतलब यहाँ से एक सिंपल सा क्वेश्चन निकल के आता है, क्या एक छोटा बच्चा भी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर हो सकता है जो अट्ठारह साल से कम हो? हो सकता है, हो सकता है, यस, हाँ जी, उसने यही बात लिखी हुई है, आप ध्यान से पढ़ो उसको।
हाँ वो नीचे।
However, for income tax purpose, a minor admitted to the benefit of existing partnership, जो existing में partnership थी उसको चला रहे थे कुछ बंदे मिला के, would also be treated as partner. This is specified under section two twenty-three. तो वहां पे वो पार्टनर हो सकता है। Same tax treatment would be applicable for both general और L L Ps. General partnership जो नॉर्मल है और एल एल पी मतलब लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। सर कुछ और डिफरेंस बताओ ना, मजा नहीं आ रहा इसमें, कुछ ज़्यादा समझ नहीं आया जनरल पार्टनरशिप और एल एल पी में। चलिए थोड़ा सा इसको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। एल एल पी एम सी ए के अंडर पोर्टल पे रजिस्टर्ड होती है, एम सी ए पोर्टल पे। लेकिन जो जनरल पार्टनरशिप है वो कहाँ पे रजिस्टर्ड होती है? उसके स्टेट में जाके, कोई आपके स्पेसिफिक एरिया में एक ऑफिस होता है पार्टनरशिप का, पार्टनरशिप रजिस्ट्रेशन का, रजिस्ट्रार के यहाँ रजिस्टर्ड हो जाएगी। दूसरा, एल एल पी में थर्टी परसेंट का टैक्स रेट है, पार्टनरशिप फर्म में भी थर्टी परसेंट का टैक्स रेट है, टैक्स रेट दोनों में सेम है। लाइबिलिटी मैंने बता दी, उसमें लिमिटेड है, उसमें अनलिमिटेड लाइबिलिटी, ठीक है। A partnership is the relation between persons who agree to share the profit of business carried on by all or them acting for all. वो वही बता रहा है कि पार्टनरशिप क्या होती है। पार्टनरशिप वही होती है जो दो बंदे मिलके कहते हैं जी हम कोई बिजनेस करेंगे और वहाँ पे प्रॉफिट अपना शेयर कर लेंगे। इंडिविजुअली जो होगा उसको पार्टनर्स बुलाया जाएगा, कलेक्टिवली फर्म बनाई जाए फर्म बनाई जाएगी। अब इंडिविजुअली इनको क्या बोला जाएगा जी? एक्स को क्या बोलेंगे? पार्टनर। वाई को क्या बोलेंगे? पार्टनर। लेकिन इन दोनों को क्या बोलेंगे?
फर्म या फिर पार्टनरशिप फर्म। ठीक है, चलिए जी, होपफुली आप फर्म वगैरह क्लियर हो गई होगी। अभी तक कोई डाउट आप दोनों को किसी भी तरह का? चलिए, तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल, इनको थोड़ा सा ना इकट्ठा पढ़ने की कोशिश की, क्योंकि ये चीज़ें समझ नहीं आती, क्योंकि इनमें बहुत माइनर सा डिफरेंस है। ठीक है, बाद में क्लास के बाद बच्चे बोलते हैं कि सर समझ नहीं आया, ए ओ पी क्या था, बी ओ आई क्या था, या फिर हो सकता है आज समझ आ जाए और आप छः महीने बाद अपनी बुक्स दोबारा खोलो तब समझ ना आए, क्योंकि नोट्स आपके ऐसे बने हुए हैं, यकीन मानिए आपको एक एक शब्द समझ आएगा। वो कहता है ए ओ पी, इसको शॉर्ट में बोलते हैं ए ओ पी। जैसे घर का नाम नहीं होता है, घर का ये नाम वो नाम, इस घर का ये नाम, पूजा घर, पूजा लो, जो भी होता है, छोटा सा नाम A O P, association of person, या फिर B O I, body of individual, B O I, इसको बी ओ आई बोलते हैं। हम पढ़ क्या रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं पर्सन की डेफिनेशंस। मैंने आपको अभी तक पढ़ाया है, ये बात लिंक हमेशा ध्यान रखना, कहीं आप बह जाओ बातों में। हम पर्सन पढ़ रहे हैं कि INCOME TAX में कित कितने प्रकार के पर्सन हैं, अलग अलग जिनके स्लैब रेट है, अलग अलग जिस पे टैक्स रेट लगता है। इंडिविजुअल्स हो गया उस पर अलग टैक्स रेट लगता है, कंपनी पढ़ाई मैंने आपको, कंपनी पे अलग टैक्स रेट लगता है, पार्टनरशिप फर्म मैंने पढ़ाई उस पर अलग tax rate. A O P, association of person, वो कहता है जी when A O P का मतलब क्या हुआ। चलिए, ए ओ पी का मतलब है जैसे ये दो बंदे आए थे मेरे पास, वैसे ही कुछ एक आर आया, एक एस आया, एक टी आया, तीन बंदे मेरे पास आए, कहते हैं जी हमने ना एक माल मंगवाया है आउट ऑफ इंडिया से। मैंने कहा ठीक है जी। कहते वो हमको सेल करना है इंडिया में। मैंने कहा बहुत अच्छे। मैंने कहा उसके बाद? कहते जी कुछ नहीं, माल बिक जाएगा, प्रॉफिट बांट लेंगे, बात खत्म हो गई, हम अलग अलग। अब अगर मैं इनकी पार्टनरशिप फर्म बनवा देता हूँ, आज बनवा रहा हूँ, कल को फिर उनको कैंसिल करवाओ, पैन सरेंडर करवाओ, सत्तर दिक्कत है, पार्टनरशिप रजिस्टर्ड करवाओ शुरुआत में। तो मैंने इनको कहा, मैंने कहा एक काम करो, आप लोग पार्टनरशिप या कंपनी मत बनवाओ। कंपनी बनाने में इतना खर्चा बीस पच्चीस हज़ार रुपये का, कंपनी को बंद करने में फिर बीस पच्चीस हज़ार रुपये का खर्चा। फिर कहते जी फिर क्या करें? मैंने कहा आप एक काम करो, आपके लिए आ गया A O P, association of persons, मतलब नाम में ही पढ़ो एसोसिएशन, एसोसिएशन है, कुछ बंदे आके कुछ काम कर रहे हैं, कौन? पर्सन्स। पर्सन की तो डेफिनेशन हम खुद ही पढ़ रहे हैं, तो इसमें भी एक अंदर दे देना ए ओ पी, जो कुछ बंदे आके मिलके काम करते हैं। कहता है टू और मोर पर्सन, दो या दो से ज्यादा कंबाइंड टुगेदर, एक साथ आते हैं for the promotion of joint enterprises. Promotion मतलब उसको बढ़ावा देने के लिए कि जी हमें आउट ऑफ इंडिया से कुछ सामान मंगाना है और वो बेचना है। They are assessable, उसको एसेस किया जाएगा as a A O P, as an A O P when they do not constitute a partnership legally. जो पार्टनरशिप अगर वो लीगली नहीं बनाते हैं तो उसको ए ओ पी कंसिडर किया जाएगा। कुछ मत करो, स्पेसिफिक जॉइंट वेंचर था, ए ओ पी बन गया जी आपका, आपने पार्टनरशिप बनवाई नहीं थी। कंडीशन टू फॉर्म ए ओ पी, क्या कंडीशंस होंगी आपको फॉर्म मतलब बनाना, फॉर्म करने के लिए ए ओ पी के लिए। Person must join a common purpose और कॉमन एक्शन। हाँ जी, कॉमन पर्पज तो था, हमें क्या था, वो माल मंगवाना था, पर्पज था हमारा हिंदुस्तान में वो माल लेके आना और उससे पैसे कमाना। एक्शन क्या था, वो शिप के थ्रू वो माल इंडिया में आएगा। एंड एंड इसके साथ ये भी है, their object must be produce income. हाँ जी, वो माल इंडिया में आएगा, बेचेंगे, उससे इनकम होगी, हमने सारी कंडीशन सेटिस्फाई कर दी। But they should not form a partnership, ये भी सच है, मैंने आपकी कोई पार्टनरशिप रजिस्टर्ड नहीं करवाई। को हायर्स और co donees joining together for the common purpose will also be chargeable as. Co hires या को डोनीज, जो डोनीज होते हैं, को हायर्स होते हैं, वो भी अगर कोई साथ में मिलकर कॉमन पर्पज के लिए काम करते हैं तो उसको भी हम चार्जेबल एज ए ओ पी कहेंगे। इसमें ये बात ध्यान रखना कि कोई भी स्पेसिफिक जॉइंट वेंचर था, जे वी थी आपकी, जॉइंट एंटरप्राइजेस थी, वेंचर था कोई भी, वो स्पेसिफिक पर्पज के लिए था, वो खत्म होते ही आप कौन और मैं कौन, ये वाली बात होती है। अगर वो स्पेसिफिक टारगेट खत्म हो गया, let's say एक और एग्जांपल लेते हैं। अभी अगर let's say मान लीजिए इंडिया में I P L होने वाले हैं या कॉमनवेल्थ गेम होने वाले हैं या फुटबॉल का कोई ओलंपिक होने वाला है या कुछ भी होने वाला है, उसके लिए वाटर सप्लाई करना था, पानी की बोतलें, तो वहां पे कुछ बंदों ने मिलके कहा कि जब तक ये कॉमनवेल्थ गेम या फिर ये गेम या I P L चलेंगे हम वाटर सप्लाई करेंगे, इसके बाद आप कौन मैं कौन, फिर हम अलग अलग हो जाएंगे। तो वो वहां पे सारी चीजें कॉमन पर्पज हुआ, कॉमन एक्शन हुआ और एंड सॉरी वहां पे इनकम भी प्रोड्यूस होगी। तो ये सब क्या कहलाएंगे, एओपीज। उसके बाद आया बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। अब नाम पे ही आप ध्यान दीजिए, वहां पे था एसोसिएशन ऑफ पर्सन, उसके बाद है body of body of individuals. Individuals मतलब इसमें सिर्फ इंडिविजुअल्स आ सकते हैं। उसमें क्या था, अभी तक मैं एग्जांपल दे रहा था एक्स वाई जेड, हो सकता था यहाँ पे पेटीएम इस एक्स वाई के साथ मिलके या फिर पेटीएम फोन पे, ये दोनों कंपनी है या जो भी है, इनकी मुझे नहीं पता ये एज ए रजिस्टर्ड क्या है। मान लीजिए कंपनी है, पेटीएम या फोन पे दोनों मिलके एक जॉइंट वेंचर चलाती हैं कोई भी, कि जी एक काम करते हैं हम हिंदुस्तान में एक साल तक पेमेंट एक ही प्लेटफॉर्म पे रिसीव करेंगे और एक ही प्लेटफॉर्म चलाएंगे हम दोनों। या फिर अभी जैसे बात हुई कि जी कॉमनवेल्थ गेम इंडिया में होंगे, इन्होंने कहा अगर इसमें कोई भी खर्चा होता स्टेडियम के अंदर का तो इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू पेमेंट आएंगी और जाएंगी, इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू हम एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना लेते दोनों मिलके। लेकिन जैसे ये गेम खत्म होंगे I P L या कॉमनवेल्थ, उसके बाद फोन पे अलग बिजनेस करेगा, पेटीएम अलग बिजनेस करेगा। तो कहने का मतलब ये वहां पे एसोसिएशन ऑफ पर्सन था, वहां पे इंडिविजुअल्स भी हो सकते हैं, वहां पे कंपनी इंडिविजुअल के साथ मिलके भी, रिलायंस मेरे साथ मिलके भी कोई हम दोनों एक जॉइंट वेंचर चला सकते हैं। लेट से मान लीजिए रिलायंस कोई एक नया प्लेटफॉर्म लेके आए टीचिंग का कि जी हमें टैक्स पढ़वाना है बच्चों को, मेरा और रिलायंस का टाइप हो गया कि ठीक है जी एक बैच मैं पढ़ा देता हूं आप लोगों के लिए, लेकिन उस बैच के बाद आप कौन और मैं कौन, हम दोनों अलग अलग हो जाएंगे। हमने एक्शन लिया, इनकम जनरेट की, तो वहां पे मेरी और उसकी एसोसिएशन ऑफ पर्सन थी। तो वहां पे एसोसिएशन ऑफ पर्सन, पर्सन में मतलब मैं इंडिविजुअल भी आ गया, रिलायंस कंपनी भी आ गई, दो बंदे मिल गए। लेकिन अगले वाला कहता बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स, मतलब वहां पे सिर्फ इंडिविजुअल्स हो सकते हैं। रिलायंस और मैं अगर कोई जड़ते तो ए ओ पी में आएगा, ना कि बी ओ आई में आएगा। इसमें कोई स्पेसिफिक पर्पज नहीं होता बी ओ आई में। कहता है persons who merely receive the income jointly and who may be assessable in like manner and to the same extent to the beneficiaries individually, executor, trustees. Trustees जैसे मान लीजिए किसी ट्रस्ट के ट्रस्टीज हो गए, तो वहाँ पे वो लोग कुछ मिल के कुछ काम कर रहे हैं, इनकम जॉइंटली रिसीव कर रहे हैं, उनका स्पेसिफिक पर्पस तो नहीं होता ना ट्रस्ट ट्रस्ट का कुछ भी। Co-executor, co-trustees are assessable as B O I since their title and interest are individual. उनका अलग अलग इंटरेस्ट था, तो वो as a body of individual माने जाएंगे, क्योंकि वो इंडिविजुअल तो हैं ट्रस्टी, और उनका B O I since their title and interest are individual, उनके अलग अलग टाइटल हैं, मिस्टर राम अलग है, श्याम अलग है, और इंडिविजुअल वो अलग चला ही रहे, इंटरेस्ट उनके अलग अलग है।
Tax is not payable by the assessee on the share of income received by him from B O I on which tax has already been paid by such B O I to avoid double taxation। कहता है ये हम आने वाले चैप्टर में डिटेल में डिस्कस करेंगे B O I को। अभी तो मैंने सिर्फ आपको एक हिंट दिया कि B O I या A O P होता क्या है, आपके ये दिमाग में रहे। वो कहता है अगर B O I body of individual जो मिलके काम कर रही थी, अगर उसने टैक्स दे दिया तो जो उसके मेंबर्स हैं, उसके ट्रस्टीज हैं, उनको टैक्स नहीं देना है। बार बार टैक्स नहीं लेंगे हम आपसे, डबल टैक्सेशन अवॉइड करेंगे, टैक्स एक बार ही देना है। ये हमेशा ध्यान रखना, ये आपको हमेशा क्लियर करता रहेगा कि B O I और A O P में डिफरेंस क्या। कहता है the difference between A O P and B O I is that whereas an association implies a voluntary getting together for the defined purpose, definite purpose, कोई डेफिनेट पर्पस के लिए वो जुड़ी थी। A body of individual would be just a body without an intention to get together, कोई इंटेंशन नहीं था गेट टुगेदर का, वैसे ही आगे जुड़ गए जी। Moreover members of B O I can be individual only but members of A O P can be individual और नॉन इंडिविजुअल। अभी जो मैंने रिलायंस का और अपना एग्जाम्पल लिया। उसके बाद लोकल अथॉरिटी, लोकल अथॉरिटी का मतलब है जो भी आपकी म्यूनसिपैलिटीज होती हैं, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड होते हैं, कमेटीज होती हैं, म्यूनसिपैलिटी जो आपकी होती हैं, वो सारी लोकल अथॉरिटी में आती है, ना कि वो कंपनी होती है, ना वो इंडिविजुअल्स होती है। आपने कभी सोचा जो municipal corporation of Delhi M C D जो इंडिया दिल्ली में है, या फिर मुंबई में अलग है वहाँ की, और आ, क्या बोलते हैं कर्नाटका में अलग है म्यूनसिपैलिटी वहाँ की, तो वो म्यूनसिपैलिटी जो होती है वो लोकल अथॉरिटी में आती है, ना वो कंपनी होती, ना इंडिविजुअल, ना फर्म, ना पार्टनरशिप फर्म। उसके लिए उन्होंने स्पेसिफिक बना दिया लोकल अथॉरिटी। एक उसके बाद रह गया artificial judicial person, last. Artificial judicial person मतलब जो भी रेजिडरी बच गए, जितने भी बच गए, कौन कौन बच गए जी, यूनिवर्सिटीज़ कहाँ आएंगी, जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, जो बार काउंसिल है, जो एडवोकेट्स की बार काउंसिल होती है वो कहाँ पे आएंगी, हॉस्पिटल्स कहाँ पे आएंगे। अगर वो किसी स्पेसिफिक में रजिस्टर्ड हैं कंपनीज एक्ट में तो फिर वो वहाँ काउंट, अगर वो कहीं भी काउंट नहीं होते तो उन्होंने बोल दिया आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, मतलब आर्टिफिशियल जो नेचुरल तरीके से ना बना हो, मतलब जो बाय बॉर्न। अब हम इंडिविजुअल हैं, हम नेचुरल तरीके से बनते हैं, नेचुरल ह्यूमन बीइंग है। लेकिन ये लोग क्या है, आर्टिफिशियल, ये बनाए जाते हैं, क्रिएट किए जाते हैं, हॉस्पिटल क्रिएट किए जाते हैं, यूनिवर्सिटी क्रिएट की जाती है, बार काउंसिल क्रिएट की जाती है। जुडिशियल, जो जुडिशियल सिस्टम में आते हैं, पर्सन, पर्सन मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है। तो ये पर्सन की डेफिनेशंस थी, मैंने आपको पढ़ाया individual, company, firm, A O P, B O I, local authority, ये सारी चीज़ें मैंने आपको पढ़ा दी। अगर किसी का डाउट है तो बताओ, दोनों किसी का, आप दोनों में से किसी का डाउट है?
So what is the
Deity,
last line में अभी आपने पढ़ाया।
deity, deity means जो देवी देवताओं से रिलेटेड जो होता है, गॉड गॉडेस जो रिलेटेड मंदिर हो गए, ये ऐसी चीजें जो जो स्पिरिचुअल होता है, धार्मिक जो होता है, गॉड गॉडेस देवियों से रिलेटेड जो होता है। ठीक है जी। तो हमने डिफ सॉरी
ये तो मतलब किस जोन में ही है हॉस्पिटल्स और ये डॉक्टर्स एडवोकेट्स, मतलब किस कैटेगरी को डिफाइन किया है?
हाँ हाँ ये आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन में डिफाइन किए गए हैं, जो मतलब अगर वो रजिस्टर्ड हैं, लेट से मान लीजिए कोई हॉस्पिटल है, अगर उसने आपको अपने आप को रजिस्टर करवा लिया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, तो हम उसको क्या मान लेंगे, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। अगर वो कहीं नहीं रजिस्टर्ड करवाता, वो ऐसे ही रन करवाना चाहता है, तो हम उसको सीधा आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन मान लेंगे, फिर वहाँ से उसका इनकम एसेस होगी।
उनके लिए INCOME TAX, सपोज मान लीजिए किसी ने हॉस्पिटल खोला और उसका बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है, बहुत लोग काम कर रहा है, तो क्या INCOME TAX डिपार्टमेंट को मतलब कोई डिसीजन नहीं बोलते इतना अच्छा अर्निंग है लोगों का, तो करना पड़ेगा।
जी जी नहीं नहीं उसका टैक्स देना पड़ेगा ना उसको, उसको यही तो कैटेगराइज करेंगे।
तो लेकिन वो प्राइवेट लिमिटेड भी नहीं है और ना इंडिविजुअल कंपनी है,
हाँ तो आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन करेंगे ना, उसका अलग कैटेगराइज टैक्सेबल अलग है। मैं आपको पढ़ाऊंगा उसकी टैक्सेबिलिटी, उसकी टैक्सेबिलिटी क्या है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन की, उसके अलग SECTIONS है, वहाँ पे अलग टैक्सेबिलिटी जाएगी। ऐसा नहीं है टैक्स से कोई नहीं बच सकता हिंदुस्तान में। देखिए ये कह रहे थे,
मैं कहीं कुछ अलग ही अलग ही रेस्ट्रिक्शन हो करके ठीक है आप कुछ नहीं करते हो।
नहीं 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 ऐसा नहीं होगा। अब इनका डाउट देखिए, बहुत अच्छा डाउट था। ये कह रहे थे कि मान लीजिए अगर कोई हॉस्पिटल है वो बहुत अच्छा चल रहा है, तो क्या INCOME TAX डिपार्टमेंट उसको टोकेगा नहीं कि आपने तो कहीं रजिस्टर्ड ही नहीं करवाया था जी, ना कंपनी में, ना पार्टनरशिप फर्म में, ना एल एल पी में, ना इंडिविजुअल में, और आप लोग तो इनकम कमाए जा रहे हो। जी नहीं, टैक्स हर किसी को देना पड़ेगा अगर वो टैक्स के दायरे में आता है तो। ये नहीं है कि ये बंदे बच जाएंगे आर्टिफिशियल जुडिशियल, उसको टैक्स देना पड़ेगा, उसके लिए अलग से टैक्स रेट।
अच्छा, वो टैक्स तो देगा पर किस कैटेगरी में देगा?
जी
क्या वो इंडिविजुअल के लॉ में आकर, मतलब इंडिविजुअल कैटेगरी में आकर टैक्स देगा या अपनी?
नहीं नहीं उसकी टैक्स रेट अलग है ना, वो मैं आपको बताऊंगा, उसके टैक्स रेट ही अलग है, सेपरेट टैक्स रेट है।
ओके,
जब हम टैक्स रेट डिस्कस करेंगे डिटेल में तब आपको जरूर बताऊंगा। तो अभी हमने पर्सन को डिफाइन किया कि जी पर्सन्स क्या क्या होते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि अब देखिए क्या होता है INCOME TAX पे। अब INCOME TAX वालों ने कहा कि जी आपने बच्चों को सब कुछ पढ़ा दिया INCOME TAX में, बेसिक बेसिक सा जो भी इंट्रोड्यूस करवाना था कि जी एस एस सी क्या होता है, फर्म क्या होती है, पर्सन्स क्या होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, टैक्स क्यों लगाया जाता है, कहाँ से लगता है, जो हम क्लास में मेहनत कर रहे हैं अभी।
उन्होंने कहा लेकिन ये इनकम कैलकुलेट कैसे होगी? मन का कैलकुलेट वो फाइव हेड में करेंगे जी, आपने बताया ही था। कहते फाइव हेड में तो आपने चलो डिफाइन कर दी कि जी सैलरी की इनकम है, बिजनेस की इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, कैपिटल गेन या अदर सोर्स में आ गया अगर कोई कहीं नहीं आता तो। लेकिन मैं कब से कब तक की इनकम लूं और कब इस पे टैक्स लगाऊं? उनका जी डाउट आपका अच्छा है, क्या मैं हर महीने टैक्स दे दूं सरकार को? सरकार कहेगी यार इतनी कंप्लायंस करनी पड़ जाएंगी, हर महीने की रिटर्न बारह रिटर्न जाएंगी आपकी। कहते एक काम करते हैं। उनका क्या? कहते हैं साल में हम आपसे टैक्स लेंगे, एक साल में एक ही रिटर्न जाएगी एक साल में। मैंने कहा ठीक है, एक साल में एक रिटर्न दे देते हैं आपको। मैंने कहा ठीक है चलो जी, एक जनवरी को मेरी इनकम शुरू हुई और इकतीस दिसंबर तक की ये हुई। मैं अपने डॉक्यूमेंट लेके पहुंच गया INCOME TAX. मैंने कहा ये लो जी, इतनी मेरी इनकम थी, ये टैक्स बनता है, ये जमा कर लो। वो कहते सर हमारे यहाँ ये सिस्टम नहीं चलता कि आप कैलेंडर ईयर में आए हो, आप सोच रहे हो कि साल खत्म हो गया चलो जी INCOME TAX दे दो। वो कहते ये तो कैलेंडर ईयर है जो कैलेंडर में चलते हैं, एक जनवरी से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। मैंने कहा फिर क्या होगा? कहते आप एक काम करना, आप इकतीस मार्च को आना हमारे पास। उनका अच्छा जी, मैं इकतीस मार्च को पहुंचा। तो उन्होंने कहा ये चलता है जी हमारे यहाँ तो फाइनेंशियल ईयर। फाइनेंशियल ईयर मतलब जी जो एक चार मतलब अप्रैल, एक अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च में ख़त्म होता है। मैंने कहा ठीक है जी। मैंने कहा कैलेंडर ईयर नहीं मानोगे? कह रहे जी नहीं मानेंगे, हम तो फाइनेंशियल ईयर मानेंगे। कह रहा, मैंने कहा सर महीने तो वही बारह हैं, आप वहाँ कैलेंडर ईयर में भी बारह महीने थे, यहाँ पे भी बारह महीने, फर्क क्या हुआ? कह रहे सर हम तो ऐसे ही कैलकुलेट करवाएंगे आप, हम कैलेंडर ईयर से नहीं चलेंगे, हम फाइनेंशियल ईयर से लेके चलेंगे। मैंने कहा जी ठीक है, ये लो टैक्स ले लो यार। अब और कोई दूसरा बंदा था वो बीच में ही पहुंच गया, वो कहता है जी एक चार से लेके वो लेट से मान लो जो थर्टी थर्टी फर्स्ट जनवरी को पहुंच गया, वो थर्टी फर्स्ट जनवरी को पहले ही पहुंच गया, ये लो जी। उसको भी यही कहा गया कि जी पहले पूरा साल तो कंप्लीट करो, उसके बाद ही तो टैक्स लेंगे। कह रहे जी मैंने इनकम कमा तो ली, आप टैक्स ले लो मुझसे, बारह महीने बाद हो फिर ले लेना आप दो महीने के बाद में। उसको कहते जी नहीं ऐसा नहीं होता। वो कह रहे कोई बात नहीं, आप एक काम करो, ये दस महीने का एक बार टैक्स ले लो और दो महीने जो मैं आपको बाद में दूंगा वो बाद में ले लेना, दिक्कत कहाँ आ रही है, या फिर एडवांस ले लो मुझसे। वो कहते हैं, वो मतलब INCOME TAX वाले, कि ऐसा नहीं होता, हमारे यहाँ पे चलता है सिस्टम प्रीवियस ईयर का। उनका जी ये क्या क्या लेके आ गए आप लोग, कभी करंट कैलेंडर ईयर ले आते हो, कभी फाइनेंशियल ईयर ले आते हो, कभी प्रीवियस ईयर ले आते हो। कहता अभी तो रुको, अभी तो एक और है असेसमेंट ईयर। मैं वहीं माथा पकड़ लिया मैंने अपना, मैं इसके साथ गया था हम दोनों। मैंने कहा सर इतने चार चार साल कंफ्यूज में हो जाएंगे और जिसको हम पढ़ाएंगे आगे चल के वो कंफ्यूज आ जाएंगे। कहता जी हम समझा देते हैं आपको, वहाँ आप जाके समझा दीजिएगा। मैंने कहा चलिए समझाइए हमें। तो उन्होंने क्या समझाया मुझे, उन्होंने कहा फाइनेंस कैलेंडर ईयर का मतलब सिंपल एक जनवरी से लेके इकतीस मार्च तक। मैंने कहा जी ठीक है। कहता उसको तो भूल जाओ, उसका और हमारा कोई रिश्ता नहीं है, वो आपका सिर्फ न्यू ईयर मनाने के लिए है कि इकतीस दिसंबर को आप न्यू ईयर मनाओ, रात को अगले दिन तक पार्टी करो, खूब मौज मस्ती करो, सिर्फ कैलेंडर ईयर इसलिए है। मैंने कहा ठीक है जी। उसके बाद है फाइनेंशियल ईयर। मैंने कहा जी फाइनेंशियल ईयर का मतलब जो फाइनेंस से रिलेटेड है। कहता है ये होगा आपका एक अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक का फाइनेंशियल ईयर। मैंने कहा ठीक है जी। ड्यूरिंग the year जब आपने इनकम अर्न की, कमाई आपने, मैंने कहा जी फिर ये प्रीवियस ईयर क्या है और ये असेसमेंट ईयर क्या है, ए वाई असेसमेंट ईयर। वो कहते हैं कि जी आपने इनकम कमाई लेट से एक चार दो हज़ार बीस, एक चार दो हज़ार, मैं नया पेज ले लेते हैं, आपने इनकम कमाई एक चार दो हज़ार बीस से थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस तक आपने ये इनकम कमाई। मैंने कहा जी ठीक है। कह रहा आप क्या इस बीच में मुझे टैक्स दे सकते हो? मैंने कहा जी नहीं, मैं इस बीच में आपको टैक्स कैसे दे सकता हूँ, पहले साल पूरा खत्म होगा तभी तो मैं आपके पास आऊँगा कि जी पूरे साल की मेरी ये इनकम हुई। कह रहा जी ठीक है। कह रहा ये तो हो गया आपका फाइनेंशियल ईयर। मैंने कहा जी ठीक है। कहता अब इसका टैक्स कब लूँ मैं? मैंने कहा ऑब्वियसली बात है इकतीस मार्च के बाद ही तो लोगे। कहता ठीक है। कहता आप टैक्स कब दोगे? लेट्स मान लीजिए आपने तीस अप्रैल को, तीस चार दो हज़ार
बस।
इक्कीस, थर्टीएथ अप्रैल को टैक्स दूंगा मैं। तो कह रहा है ये कौन सा साल हो गया अब? मैं कहता तो बीत गया। कहता बीत गए को क्या बोलोगे? उनका प्रीवियस ईयर। कह रहा जब तक यहां इस साल में खड़े थे तब तक क्या चल रहा था आपका फाइनेंशियल ईयर, लेकिन जैसे ही इस साल से बाहर आए अगले साल में आए आपका क्या हो गया, ये तो प्रीवियस ईयर हो गया ना, पिछले वाला जिस साल में मैंने इनकम कमाई थी वो हो गया मेरा प्रीवियस ईयर। जब तक खड़े थे उस साल में था मेरा फाइनेंशियल ईयर। मैंने कहा सर अब, कहता जिस साल में आपने कमाई फाइनेंशियल ईयर, जैसे ही वो साल क्रॉस हुआ उस साल को बोलने लग जाऊंगा प्रीवियस ईयर, जिस साल में इनकम आपने कमाई।
और जिस साल में वो जो कमाई इनकम को मैं टैक्स करूंगा वो हो जाएगा मेरा असेसमेंट ईयर। यार बड़ा कंफ्यूजिंग है, एक ही बोल देते कैलेंडर ईयर में आप कर देना था सब कुछ। कहता अगर हम ऐसे क्लियर नहीं करेंगे तो बहुत से डाउट्स क्लियर डाउट खड़े हो जाएंगे, डाउट क्लियर होंगे ही नहीं बच्चों के। मैंने कहा वो कैसे? कहता आप समझ के चलो मैं इस साल में टैक्स ले नहीं सकता, मुझे नाम अलग अलग रखने हैं, कल को मुझे चेक करना होगा कौन से फाइनेंशियल ईयर का चेक कर रहा हूँ जी, मैं उस फला फला फाइनेंशियल ईयर का चेक कर रहा हूँ, लेकिन टैक्स कब लगा था? टैक्स उससे अगले साल लगा था। रेट तो चेंज होते रहते हैं, हर साल चेंज होते हैं। कहा जी ये भी बात सही है। तो कह रहा मुझे स्पेसिफिक ईयर डिसाइड करना बहुत जरूरी है उस साल के लिए कि किसको मैं असेसमेंट ईयर बोलूँ, किसको प्रीवियस ईयर बोलूँ, किसको मैं फाइनेंशियल ईयर बोलूँ। मैंने कहा जब क्लियर बताओ, थोड़ा समझाओ मुझे। कहता ठीक है सुनो, एक चार दो हज़ार बीस से लेके इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस, एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेके इकतीस तीन बाईस। मैंने कहा जी ठीक है, ये हो गया मेरा बीस इक्कीस और ये हो गया मेरा इक्कीस बाईस। यहां पे आपने तो इनकम कमाई थी, अर्न की, पैसा कमाया आपने, टैक्स कहां पे दोगे? यहां पे टैक्स पे करोगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइनेंशियल ईयर, और जब यहां पे टैक्स पे करोगे तो ये हो गया आपका प्रीवियस ईयर। और इस साल को क्या बोलूंगा जिसमें आप टैक्स दे रहे हो? इस साल को बोलूंगा असेसमेंट ईयर। असेसमेंट मतलब जिसमें मेरी असेसमेंट हो रही है, कैलकुलेशंस हो रही है, गणना हो रही है कि मैंने कौन सी उन बीस इक्कीस में मैंने कितनी इनकम कमाई थी, कितना मुझे टैक्स देना है। उस साल में तो मैं ऑब्वियसली यहाँ पे तो नहीं कैलकुलेट कर पाऊंगा, मुझे थोड़ी पता पूरे साल में कितना करा पाऊंगा थर्टी फर्स्ट मार्च तक, मुझे तो यहाँ आके पता चला ना। तो ये मेरा असेसमेंट ईयर हो गया, यहाँ पे खड़ा था इसलिए इसको प्रीवियस ईयर बोलते कि पिछले साल मैंने जो कमाई थी और इस साल में मैं टैक्स दूंगा। असेसमेंट ईयर में आके मैं हमेशा टैक्स देता हूँ। चलिए आपको थोड़ा इसका टैक्स पढ़ा देते हैं, फिर और ज़्यादा क्लियर होगा। <coughs> Financial year, financial year means a year starting on first April and ending on thirty first March. जो मेरा फर्स्ट अप्रैल को शुरू हुआ था और एंड कब हुआ था मेरा थर्टी फर्स्ट मार्च को। प्रीवियस ईयर कहता है financial year in which income is earned, मतलब फाइनेंशियल ईयर जिस फाइनेंशियल ईयर में मेरा कौन सा था बीस इक्कीस, कहता financial year in which income is earned called previous year, जो मेरा बीत गया। Previous year means the financial year immediately preceding, पीछे वाला the assessment year, मतलब जो मेरा इक्कीस बाईस था असेसमेंट ईयर था, इसका प्रीसीडिंग ईयर कौन सा हुआ बीस इक्कीस। तो हमेशा ये ध्यान रखना, जिस भी साल में आपने मेहनत की थी, पैसा अर्न किया, तो उस साल में तो आप टैक्स नहीं दोगे, उससे अगले साल दोगे। उससे अगले साल जब आप चले जाते हो, वो जब तक साल चलता रहता है उसको फाइनेंशियल ईयर बोलते रहते हैं। जैसे ही आप अगले साल जाते हो तो उस साल में, जिस साल में आप चले गए, उसको असेसमेंट ईयर बोलते हैं। और जो क्योंकि वो साल बीत गया जहाँ पे मैंने इनकम अर्न की थी, तो उसको प्रीवियस ईयर बोलते हैं। टैक्स कैलकुलेट कौन से साल में होता है, असेसमेंट ईयर या प्रीवियस ईयर में? असेसमेंट ईयर में, वहीं पे मेरा टैक्स कैलकुलेट होगा। असेसमेंट ईयर का मतलब कहता है the year in which income is assessed to tax, assessed to tax जिसकी कैलकुलेट की गई है टैक्स के लिए is called assessment year. जहां पे असेस हुई थी उसको असेसमेंट ईयर कहेंगे ना। बात समझो, प्रीवियस ईयर की इनकम मेरी असेस हुई थी आज, तो इस साल को मैं असेसमेंट बोलूंगा ना। अगर मेरी इक्कीस बाईस में असेसमेंट हुई है बीस इक्कीस की इनकम की, तो इसको तो मैं ऑब्वियसली असेसमेंट ईयर बोलूंगा। क्यों? क्योंकि इस साल में असेसमेंट चल रही है, मेरी मेरी कैलकुलेशन चल रही है, मुझे कितना टैक्स देना फाइनेंशियल ईयर में जितनी मैंने इनकम कमाई। असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस will commence on एक चार दो हजार बीस and will end on इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस। Thus income earned during the previous year उन्नीस बीस will be assessed और टैक्स इन the बीस इक्कीस। ये बात है ना, तीन साल। फाइनेंशियल ईयर चलो भूल भी जाओ आप एक मिनट के लिए क्या होता है, बस याद रखना कि यार हाँ एक कैलेंडर ईयर होता है, एक फाइनेंशियल ईयर होता है। कैलेंडर ईयर एक जनवरी से लेकर इकतीस सॉरी इकतीस दिसंबर तक चलता है, फाइनेंशियल ईयर मेरा एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलता है। इसको भूल जाओ, बस दो बातें याद रखना, प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर। प्रीवियस ईयर का मतलब जिस साल में मैंने इनकम कमाई, असेसमेंट ईयर का मतलब जब मेरी इनकम एसेस हो रही है, टैक्स हो रही है, उससे अगला साल, प्रीवियस ईयर से अगला साल।
तो प्रीवियस ईयर क्रक्स में क्या कहता है, previous year year in which income is earned, assessment year next year in which income is taxed is assessment, जिस साल में मेरी टैक्स होगी। एग्जाम्पल देख लेते हैं छोटा सा। A is running a business from two thousand three onwards, कह रहा है दो हज़ार तीन से एक बिजनेस चला रहा है। Determine the previous year for the assessment year twenty twenty one. Simple सा है, assessment year twenty twenty one, इससे एक पीछे आ जाओ जस्ट उन्नीस बीस, वो हो गया मेरा previous year. Dual role of a financial year, each financial year is both previous year as well as, वो तो ऑब्वियसली बात है, ये तो हमने हमको पढ़ाई थी, तो ये बात ध्यान रखना। चलो एक एग्जांपल और देख लेते हैं। फाइनेंशियल ईयर कौन सा है मेरा, एटीन नाइनटीन। प्रीवियस ईयर कौन सा होगा मेरा, financial year eighteen nineteen is the previous year for income received accrued during the first April eighteen से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन तक। ऑब्वियसली बात है, अट्ठारह उन्नीस में जो भी मैंने इनकम कमाई है वो मेरी क्या होगी, प्रीवियस ईयर की इनकम। असेसमेंट ईयर कौन सा होगा, अब देखो ध्यान से पढ़ना जरा लाइन को। कहता है फाइनेंशियल ईयर एटीन नाइनटीन, क्या मेरा असेसमेंट ईयर फाइनेंशियल ईयर हो सकता है? हो सकता है, उसी साल का तो फाइनेंशियल ईयर है ही मेरा।
तो लास्ट करेगा, नहीं नहीं रहेगा तो लास्ट करेगा।
तो वो यही कहना चाहता है यहाँ पे कि जो financial year eighteen nineteen is the assessment year for income earned in the previous year seventeen eighteen, की financial year eighteen nineteen financial year भी है और असेसमेंट ईयर भी है, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एटीन नाइनटीन सिर्फ एटीन नाइनटीन के लिए फाइनेंशियल ईयर है, लेकिन एटीन नाइनटीन मेरा असेसमेंट ईयर है किसके लिए, एक पीछे के लिए, सेवनटीन एटीन के लिए मेरा असेसमेंट ईयर है एटीन नाइनटीन, लेकिन एटीन नाइनटीन के लिए क्या है मेरा फाइनेंशियल ईयर।
सेवन एट
तो एक ही ईयर मेरा दो हज़ार अठारह उन्नीस मेरा क्या हुआ, फाइनेंशियल ईयर भी हो गया और मेरा असेसमेंट ईयर भी हो गया। कि two thousand eighteen nineteen itself financial year, लेकिन जब मैं पीछे की बात करूंगा तो ऑब्वियसली वो मेरा असेसमेंट ईयर हो जाएगा, मैं सेवनटीन एटीन की अगर मैं बात करता हूँ। अब नाइनटीन ट्वेंटी के लिए financial year nineteen twenty is the previous year for income received accrued during the year nineteen twenty, obviously बात है प्रीवियस ईयर हो जाएगा। और financial year nineteen twenty is the assessment year for income earned in the previous year eighteen nineteen, जो पिछले साल मैंने कमाया वो असेसमेंट ईयर हो जाएगा। इसमें कोई doubt assessment year financial year में? हाँ जी क्लियर है ना?
क्लियर है।
कोई डाउट हो तो पूछते रहिएगा साथ में। हालांकि जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे ना उसमें ये सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी आपको।
अब मैंने बताया था कि जब मैंने इनकम अर्न की, लेट से मान लीजिए मैंने एक चार उन्नीस से इकतीस तीन बीस तक इनकम अर्न की, मैं कब जाऊंगा INCOME TAX के पास अपना चिट्ठा लेके?
इक्कीस बाईस इक्कीस बाईस
हाँ जी, इक्कीस बाईस में,
इकतीस मार्च दो हज़ार
इकतीस मार्च
इक्कीस बाईस में या बीस इक्कीस में?
ये तो फाइनेंस लगा आपका नाइनटीन ट्वेंटी, ये ये
हाँ, ये फाइनेंशियल ईयर
बीस इक्कीस।
वाला भर जब मैं जाऊँगा तो अप्रैल ट्वेंटी
बीस इक्कीस में। मेरी बात समझिए, एक चार उन्नीस से इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक मैंने इनकम जनरेट की। मैं इकतीस मार्च दो हज़ार बीस के बाद ही तो जाऊंगा। ये मेरा कौन सा साल था? उन्नीस बीस।
राइट
अब मैं किस में जाऊंगा?
बीस
बीस इक्कीस में जाऊंगा। मेरा साल पूरा होगा, मैं तभी जा सकता हूं, तभी जा सकता हूं। लेकिन यहां पे एक बात आई कि एक्सेप्शंस are always there. उन्होंने कहा कुछ अभी भी ऐसी एक्सेप्शंस हैं जहां पे आपको बीच में ही जाना होगा। मैंने कहा सर अभी कुछ दिन पहले मैं आया था, आपने कहा था साल पूरा ख़त्म करके आओ, लेकिन कह रहा आपने मेरी आधी बात सुनी थी, आप जल्दबाजी में भाग गए थे। अब पूरी बात सुन लो, मैं आपको पांच छह कंडीशंस ऐसी बता रहा हूं, अगर आप उनमें फॉल कर जाते हो तो आपको पहले ही टैक्स देना पड़ेगा। मतलब जी कह रहा दुनिया भरती रहे साल पूरा होने के बाद रिटर्न है, लेकिन अगर आप पांच छह कंडीशंस में फॉल कर गए तो आपको पहले ही टैक्स दे देना, साल खत्म होने से पहले ही टैक्स दे दो। आधों को ये बात नहीं पता होती, हमेशा लोग बाग यही कहते हैं पहले साल तो पूरा खत्म होने दो तभी तो टैक्स भरवाऊंगा आपसे, रिटर्न तो आने दो। जी नहीं, हो सकता है आपको बीच में ही रिटर्न भरनी पड़ जाए। ये देखिए जनरल रूल क्या कहता है, cases where income of previous year. General rule क्या बोलता है?
जनरल रूल क्या बोलता है, income earned during the previous year, कहता है income earned during the previous year is assessed to tax in the immediately succeeding, succeeding मतलब आने वाला असेसमेंट ईयर, जो आने वाला साल है उसमें मैं टैक्स दे दूंगा। जैसे ही मेरा जनरल रूल जो नॉर्मल रूल होता है, कहता है income earned during the any previous year, किसी भी प्रीवियस ईयर की इनकम असेस्ड होगी उसके इमीडिएटली सक्सीडिंग असेसमेंट ईयर में जो आने वाला है। However, in the following circumstances, income is taxed in the previous year in which it is earned. अभी तक समझाया था कि जब आप इनकम कमाओगे उससे अगले साल में टैक्स दोगे, लेकिन अब मैं कह रहा हूं कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जहां पे ड्यूरिंग the previous year ही आपको अपना टैक्स देना है, अपनी रिटर्न फाइल करनी। Thus assessment year and previous year in these exception cases will be same. मतलब असेसमेंट ईयर कौन सा होता था, मेरा प्रीवियस ईयर से अगले वाला, जहां पे मेरी इनकम असेस होती थी, लेकिन मेरे प्रीवियस ईयर में ही, मेरे फाइनेंशियल ईयर में ही मेरी इनकम असेस हो रही है, तो वहां पे मेरा प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर सेम होगा, क्योंकि मैं तो ड्यूरिंग the period मान के चलिए। ये देखिए यहाँ पे उन्नीस बीस में मेरी कोई ऐसी छह कंडीशंस में थे, एक, एक कंडीशन आ गई मेरी, तो ये तो मेरा क्या था उन्नीस बीस में मैं इनकम कमा रहा हूँ कमा रहा हूँ कमा रहा हूँ, लेट से मैं पहुंच गया भाई पच्चीस दिसंबर को, पच्चीस बारह दो हज़ार उन्नीस, पच्चीस बारह दो हज़ार उन्नीस को खड़ा हूँ मैं, ठीक है भाई, उन्नीस बीस में खड़ा था, ठीक है जी। अब ये मेरा कौन सा था, प्रीवियस ईयर चल रहा था मेरा, फाइनेंशियल ईयर ही प्रीवियस ईयर है, एक मिनट के लिए मान लेते हैं, फाइनेंशियल ईयर क्या लेते हैं, चलो फाइनेंशियल ईयर चल रहा था मेरा
सोलह बीस
उन्नीस बीस चल रहा था, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस हो गई, लेट से मुझे इंडिया छोड़ के जाना पड़ गया, इंडियन गवर्नमेंट तो कहेगी ना भाई कहाँ निकल लिए, टैक्स दे के जाओ, रिटर्न भर के जाओ, फिर कहीं भी जाओ, हमें क्या मतलब आपसे।
ज़्यादा इनकम देते हैं
तो उन्होंने कहा पच्चीस दिसंबर को आप रिटर्न भर जाओ, तो पच्चीस, तो अब उन्नीस बीस मेरा क्या हो गया, मेरा प्रीवियस ईयर भी यही है, लेकिन मेरी इनकम भी इसी में असेस हो रही है, तो मेरे दोनों साल सेम हो गए। तो वो यही कहना चाहता है यहाँ पे, वो कह रहा है thus assessment year previous year in these exceptional circumstances, exception मतलब मैं इंडिया छोड़ के जा रहा था, तो उस साल तो मेरा दोनों सेम हो जाएंगे ना, असेसमेंट ईयर भी और प्रीवियस ईयर भी। These exception have been made to the protect the interest of revenue. हमेशा ध्यान रखना है जब भी आपको ये लाइन दिखे, इंटरेस्ट ऑफ रेवेन्यू, रेवेन्यू कहा जाता है INCOME TAX डिपार्टमेंट को।
ठीक है, एक बार इनको बाहर बोल देना, थोड़ा आवाज कम करें। इंटरेस्ट ऑफ रेवेन्यू कहा जाता है डिपार्टमेंट को, INCOME TAX डिपार्टमेंट को रेवेन्यू कहा जाता है। रेवेन्यू डिपार्टमेंट कह लो, रेवेन्यू बोल दो। इंटरेस्ट ऑफ रेवेन्यू मतलब इंटरेस्ट, ये ब्याज वाला इंटरेस्ट नहीं है, ये बोल रहा है उसके हक में, रेवेन्यू की भलाई के लिए। इसने कहा ये एक्सेप्शंस बनाएगी रेवेन्यू की भलाई के लिए। मैं तो देश छोड़ के जा रहा था पच्चीस दिसंबर को, तो ये रेवेन्यू की भलाई के लिए बनाई गई है। इंटरेस्ट ऑफ the revenue है कि भाई देश छोड़ के जा रहे हो, बट सरकार, जो इंडियन सरकार है, जो मोदी सरकार है, इंडियन गवर्नमेंट अभी के लिए उसका टैक्स दे के जाओ। एक्सेप्शंस कौन सी? नॉन रेजिडेंट का मतलब तो आप समझते हो जो हिंदुस्तान में नहीं रहता, नॉन रेजिडेंट। शिपिंग बिजनेस है उसका, shipping business of non resident. Shipping मतलब जो समुद्र से आने वाली जहाज है ना, उनका बिजनेस करता है, उससे माल आता ले जाता। नॉन रेजिडेंट है, बाहर का बंदा हिंदुस्तान में सामान छोड़ रहा है जी, क्या हिंदुस्तान सरकार को उससे पैसा नहीं लेना चाहिए? नॉन रेजिडेंट बंदा हो सकता है इंडिया में रहता भी हो दो चार पाँच दिन, क्या उससे टैक्स नहीं लेना चाहिए? यहाँ के रिसोर्सेज यूज कर रहा है, इंडियन पोर्ट्स यूज कर रहा है, बंदरगाह जो होती है उनको यूज कर रहा है। तो कहता है if a ship, जहाज बिलोंग टू और चार्टेड बाय, चार्ट शिप और चार्टेड मतलब जो प्राइवेट, चार्टेड का मतलब होता है प्राइवेट, सिंपल, चार्टेड का मतलब होता है प्राइवेट, प्राइवेट जहाज जो होता है, या तो शिप जो सरकारी सरकारी मतलब जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए यूज किया जाता है, चार्टेड की आप कोई प्राइवेट हायर कर रहा है, चाहे गुड्स के लिए या पैसेंजर्स के लिए। By a non resident, N R, N R का मतलब non resident, carries passenger livestock. Livestock का मतलब होता है पशु, भेड़, बकरी, गाय, भैंस, इन चीजों को। Mail goods shipped at a port in India, जो इंडियन पोर्ट पे शिफ्ट करता है। सच शिप, ये ship allow to leave, allow कर दी जाएगी लीव, छोड़ने के लिए वो port, only when tax has been paid और सेटिस्फैक्ट्री अरेंजमेंट। सेटिस्फैक्ट्री अरेंजमेंट का मतलब क्या हो सकता है? मतलब वो कोई बंदा अपना यहाँ पे छोड़ के जाए, पोर्ट पे जो अथॉरिटीज है उनको बता के जाए कि ये बंदा है जी, इसको असाइन करवा रहा हूँ मैं, उससे सिग्नेचर ले कि जी ठीक है, अगर ये बंदा टैक्स नहीं दे, वो बंदा जा रहा है उसको जाने दो, ये टैक्स कैलकुलेशन जो भी इसकी इनकम है मैं भरूंगा। यहाँ पे अरेंजमेंट करके गया वो इंडियन पोर्ट पे, वो अपना कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव छोड़ के गया, अपना मैनेजर छोड़ के गया।
तो सर मेरा डाउट है ये, अभी हम इससे पहले लाइन पढ़ रहे थे कि उसी पीरियड में कोई बंदा अपना इंडिया छोड़ रहा है तो फाइनेंस का सिस्टम उसमें सेम ही हो गया उसी पीरियड में।
हाँ जी बिल्कुल।
अभी हम लाइन पढ़ रहे हैं शिपिंग लाइन से,
जी।
सिविल लाइन से कोई भी कार्गो बाहर से आ रहा है और किसी पोर्ट पे छोड़ रहा है,
हम्म हम्म
उस पीरियड में आपका सेटिस्फाइड अरेंजमेंट बाहर का बंदा आके जो यहाँ का कस्टम क्लियरेंस जो भी सी एच ट्रेड में बोलते हैं custom clearance C H उसका बंदा वहाँ पर जाके मतलब पेपर उठाने के लिए सी एच ए चाहिए होता है, तो वहाँ सी एच ए का बंदा रहेगा, उसको डॉक्यूमेंट मिलेगा और वही वहाँ कार्गो अपना हैंड ओवर लेगा और सिर्फ छोड़ के चला जाएगा।
जी ji ji C H A custom house agent, हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी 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 हाँ जी हाँ जी, मतलब कोई बंदा अपना ऑथराइज करके जाए कि ये बंदा मेरे बिहाफ पे टैक्स भरेगा, ठीक है जी।
है कि
दूसरा उसके बाद आ गया पर्सन लिविंग इंडिया, वो तो सर शिप का बिजनेस कि जी शिप का बिजनेस कर रहा था चला गया। अब कोई बंदा हो सकता है इंडिया छोड़ के ही जा रहा हो, सैलरी जॉब करता था, कुछ भी करता था, बीस साल में छोड़ के जा रहा है। Where it appear to A O that any individual, A O का मतलब असेसिंग ऑफिसर हो गया यहाँ पे, असेसिंग ऑफिसर जो आपके केस को असेस करेगा INCOME TAX में, may leave India during the current assessment year और shortly after its expiry, he has no present intention to return to India. दोनों कंडीशन एंड लगा है, दोनों कंडीशन साथ में होनी चाहिए। पहली कंडीशन वो इंडिया छोड़ के जाए, दूसरा उसकी कोई इंटेंशन नहीं इंडिया वापस आने की। तो सरकार कहती है भाई एक काम करो, इसी साल में टैक्स दे के जाओ, कोई हमें साल खत्म होने का इंतजार नहीं करना, तुम इंडिया नहीं आने वाले, रिसोर्सेज यूज करके इंडिया के, इंडिया में टैक्स दे के जाओ। तीसरा कहता है ए ओ पी बी ओ आई, जो मैंने आज आपको पढ़ाया किसी स्पेसिफिक पर्पज के लिए जो ए ओ पी बनाई गई है या फिर बी ओ आई कोई बनी थी, या artificial judicial person, A J P का मतलब वो है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, कोई भी स्कूल यूनिवर्सिटी हो गई या फिर आपका बार काउंसिल हो गया। Formed for a particular event और पर्पस, किसी पर्टिकुलर इवेंट के लिए पर्पस के लिए एस्टेब्लिश किए गए, तो वो खत्म होने के बाद अगर वो ड्यूरिंग the year खत्म हो रहा है वो काम, मान लो कोई ए ओ पी एस्टेब्लिश की गई थी कि जी इतना माल आएगा ये बिकेगा इसके बाद खत्म कर देंगे, तो वो ये कहते हैं कि वहां पे कोई बात नहीं, जैसे ही वो आपका पर्पस खत्म हुआ, अगर वो साल का बीच है तो वहीं पे मेरा टैक्स दे दो, आपका प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर सब कुछ सेम मान लेंगे वहां पे, उसको हम अलग नहीं करेंगे, ठीक है। अगली कंडीशन होगी person likely to transfer property to avoid tax. कुछ ऐसा आपने टैक्स प्लानिंग की या टैक्स इवेजन की कोशिश कर रहे हो during the current assessment year, it appear to A O that a person is likely, लगता है, संभव है, टू चार्ज, चार्ज क्रिएट होता है, कुछ चीजों पे चार्ज क्रिएट होता है, लोन वगैरह लेते हैं तो, या फिर आप सेल कर रहे हो, बेच रहे हो, या ट्रांसफर कर रहे हो, किसी के दूसरे को हैंडओवर कर रहे हो, डिस्पोज कर रहे हो, उस चीज को खत्म ही कर रहे हो, एनी ऑफ his assets, कोई गाड़ी वगैरह डिस्पोज कर दी, खत्म करना है। Person likely to transfer property, मतलब ए ओ को लगता है कि ये बंदा इस प्रॉपर्टी को खत्म कर देगा, बेच देगा, डिस्पोज कर देगा, to avoid payment of any liability. मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी थी, अगर वो उसको बेचता और वो उसको एक सीधे तरीके से बेचता, साफ सुथरे तरीके से, तो उसको टैक्स देना पड़ता कैपिटल गेन का। लेकिन यहाँ पे ए ओ को लगा कि भाई ये बंदा ये प्रॉपर्टी बेच देगा।